हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का Comic World 2.0 पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अनिल मोहन का नॉवेल Taj Ke Davedar का दसवां भाग। केसरे चलते चलते दालू बाबा कह उठा, अभी तक तो मैं नरमी से काम ले रहा था, लेकिन अब मुझे लगता है कि अपनी ताकतों का इस्तेमाल करना ही पड़ेगा। आप ठीक कह रहे हैं, मामला बढ़ता ही जा रहा है। केसर सिंह क्या उठा, अगर नील सिंह की तरह मिन्नो को भी बीता जन्म याद आ गया तो शायद फिर आप उसका मुकाबला ना कर सकें, क्योंकि तब वो खतरनाक योद्धा थी, तिलिस्मी शक्तियों की अद्वितीय मालकिन थी, और तो और सब लोग जानते हैं कि वो उनकी देवी है, यानी कि मिन्नो को पूर्व जन्म याद आते ही वो फिर वही मिन्नो बन जाएगी, तब उसके बढ़ते हाथों को रोकना कठिन हो जाएगा। तुम ठीक कहते हो, लेकिन दो मोहरे मेरे पास ऐसे हैं कि ऐसा वक्त आने पर मिन्नो जीत नहीं सकेगी। कैसे मोहरे? सिद्धियों युक्त ताज मेरे पास है और उस करिश्माई ताज के कारनामों से अभी तुम भी वाकिफ़ नहीं हो। दूसरा मोहरा हाकिम है, जिसे अनुष्ठान करके मैं बुला सकता हूँ और उसे अमर रहने का वरदान प्राप्त है। उसे मारने की तरकीब सिर्फ मिन्नो ही जानती है और वो तरकीब किसी किताब में दर्ज है, जिसे पूर्व जन्म में मिन्नो ने ही कहीं रखा था और लाख ढूंढने पर भी मुझे नहीं मिल पाई। हाकिम को बेसब्री से उस किताब की तलाश है, ऐसे में वो खुद चाहेगा कि मिन्नो खत्म हो जाए। ये बात तो आप ठीक कहते हैं दालू बाबा, मिन्नो के हाथ किसी भी स्थिति में मुझ तक नहीं पहुँच सकते, लेकिन मैं कोई झंझट नहीं पालना चाहता। पीठ पीछे ही वार करके मिन्नो को ख़त्म कर देना चाहता हूँ। तिलिस्म में देवा और मिन्नो के लिए जो इंतज़ाम किए गए मेरे ख्याल से वो बच नहीं सकेंगे और जल्दी उनकी मौत की खबर हमें मिलेगी। चलते चलते दोनों ने उस कमरे में प्रवेश किया जहाँ पारसनाथ, बंगाली, कर्मपाल सिंह और सोहनलाल थे। सोहनलाल गोली वाली सिगरेट सुलगाए कुर्सी पर बैठा कश ले रहा था। दोनों ठिठके, केसरे जी, इन्हें उन्हीं मनुष्यों के साथ कमरे में बंद कर दो और तिलिस्मी रेखा खींच देना कि ये लोग किसी भी स्थिति में हमारी इजाज़त के बिना बाहर ना निकल सके। तभी बंगाली दो कदम आगे बढ़कर कह उठा, दालू जी, दालू बाबा जी, आपके काम की एक बात कहूँ क्या? लेकिन वायदा कीजिए कि अगर मेरी बात अच्छी लगी तो आप मुझे वापस पृथ्वी पर पहुँचा देंगे। मुझे भी, कर्मपाल सिंह जल्दी से कह उठा। इसके बारे में आपकी मर्ज़ी है, बंगाली ने कहा। पारसनाथ और सोहनलाल की नज़रें मिली। बंगाली, सोहनलाल बोला, कोई फालतू बात मत करना, मुंह बंद, पारसनाथ ने सपाट खुरदरे स्वर में कहा। बंगाली उनकी बात पर ध्यान न देकर दालू बाबा को देखने लगा। दालू बाबा के चेहरे पर मीठी मुस्कान उभरी। कहो, क्या कहना चाहते हो? मैं वायदा करता हूँ तुम्हारी बात पसंद आई तो मैं तुम्हें और इसे भी पृथ्वी पर वापस भेज दूंगा, दालू बाबा ने हौसला बढ़ाने वाले शब्दों में कहा। वो जो फ़कीर बाबा है उसके बारे में हम में से कोई एक जानता है, बंगाली बोला। कोई जानता है उसकी असलियत? सॉरी, कौन जानता है उसकी असलियत? बंगाली की उंगली भाले की तरह पारसनाथ की तरफ उठी। ये जानता है, ये अपने मुंह से स्वीकार कर चुका है कि बाबा की यहाँ असलियत क्या है, बंगाली ने कहा। अब आप इसका मुंह खुलवाते रहिएगा, मुझे पृथ्वी पर भेज दें, जैसा कि अभी आपने वायदा किया था। दालू बाबा और केसर सिंह की निगाह पारसनाथ पर जाकर ठहर गई और पारसनाथ मौत की सी निगाहों से बंगाली को घूर रहा था। कुछ ऐसा ही भाव सोहनलाल की आंखों में था कि उसका बस चले तो बंगाली को ख़त्म कर दे। कर्मपाल सिंह नहीं जानता था कि बंगाली क्या कहने जा रहा है और जब बंगाली ने कहा तो दो पलों के लिए वो ठगा सा खड़ा रह गया। खुद को बचाने के लिए उसने पारसनाथ को मुसीबत में डाल दिया था।
क्यों परसू? दालू बाबा मुस्कुराया। मुझसे चालाकी करता है। पारसनाथ की नज़रें दालू बाबा के चेहरे पर जा टिकी। मैं ज़रूरत नहीं समझता तो मैं फ़कीर बाबा की असलियत बताने की, पारसनाथ सख्त स्वर में बोला। और उसके बारे में जानने की मुझे बहुत ज़रूरत है, दालू बाबा कह उठा। तुम मेरे मुँह से उसका नाम नहीं निकलवा सकते, पारसनाथ गुर्रा उठा। तुम अभी दालू बाबा को जानते ही कहाँ जानते होते तो ये ना कहते कि केसरे, जी, घंटा बजा। केसर सिंह फ़ौरन आगे बढ़ा और दीवार में जा रही रस्सी को खींचा। दूर कहीं घंटा बजने की आवाज़ आई। अब तो वायदे के मुताबिक मुझे पृथ्वी पर भेज दीजिए, मैंने कितने काम की बात बताई है। दालू बाबा ने मुस्कुराकर बंगाली को देखा। वो वादा ही क्या जो दालू बाबा पूरा कर दे। दालू बाबा मुस्कुराया। क्या? बंगाली के चेहरे का रंग उड़ गया। तुम तुम मुझे पृथ्वी पर नहीं भेजोगे? दालू बाबा ने बंगाली के शब्दों पर तवज्जो न देकर केसर सिंह से कहा, देख, इस पर यातना का असर होता है या नहीं? केसर सिंह फ़ौरन आगे बढ़ा। पारसनाथ कुछ भी न समझ पाया कि केसर सिंह का शक्तिशाली घुसा उसके पेट में जा लगा। कराह के साथ पेट थामे पारसनाथ दोहरा हो गया। चेहरे पर पीड़ा के भाव स्पष्ट नज़र आने लगे। तभी चार पहरेदारों ने भीतर प्रवेश किया। वे हथियार बंद थे। हथियारों में खंजर, कटार और तलवारें थीं। चेहरों से वे खूंखार लग रहे थे। पारसनाथ जानता था कि इस वक्त इन लोगों का मुकाबला नहीं कर सकता, इसलिए उसने घूसे का जवाब देने की जरा भी चेष्टा नहीं की। दालू बाबा मुस्कुरा पड़ा। केसरे, अब काम बन गया। ले जा इसे और इसके मुँह से फ़कीर बाबा की असलियत निकलवा ले। उस गद्दार का नाम मुझे बता। बहुत भयानक सजा दूँगा उसे। इसके साथ ही उसने पहरेदारों को देखा, तुम में से दो, इन तीनों को उन्हीं मनुष्यों के पास कमरे में बंद कर दो, कमरे के बाहर तिलिस्मी लकीर खींच देना। जी, और तुम दो। दालू बाबा ने अन्य पहरेदारों से कहा, इस मनुष्य को पकड़कर यातना गृह में ले जाओ और जल्लादों से कह दो कि यातना की तैयारी शुरू कर दें। फ़ौरन दो पहरेदार आगे बढ़े और उन्होंने पारसनाथ को थाम लिया। कोई फ़ायदा नहीं होगा। पारसनाथ दांत भींच कर कह उठा, मेरा मुँह नहीं खलवा सकते। जवाब में दालू बाबा मुस्कुराया, वहाँ से बाहर चल निकल गया। जगमोहन, बाकेलाल, राठौर, सोहनलाल और पिंजरे में कैद महाजन खूनी निगाहों से बंगाली को देख रहे थे। करमपाल सिंह मुँह बंद किए एक तरफ़ खड़ा था। बंगाली भय से सहमा से दीवार के साथ सटा खड़ा था। सोहनलाल ने वहाँ पहुँचते ही बता दिया था कि बंगाली ने पारसनाथ को दालू बाबा के हाथों फंसवा दिया। बंगालू, बंगाली तू भी दालू जैसा कुत्ता है, जो अपने मतलब की खातिर सब कुछ कर देता है। तेरी वजह से पारसनाथ मौत के मुँह में जा पहुँचा। दालू भी हरामजादा, तू भी हरामजादा। मुझसे गलती गलती हो गई। बंगाली सूखे ऑटो पर जीप फेरते हुए कह उठा। थारे से तो गलती हो गई और पारसनाथों तो गयो काम से। बाके लाल अटर दांत बीचे बंगाली की तरफ़ बढ़ा। वो मुँह खोले तो फकीर बाबा फंसो, ना खोलो तो उसो का बैंड बजो। करीब पहुंचकर बाकेलाल राठौर ने उसे कमीज से पकड़ा और ज़ोर से घुटना उसके पेट में मारा। बंगाली के ऊँटों से ज़बरदस्त चीख निकली। मार हरामजादे को। महाजन पिंजरे में बंद फड़फड़ा उठा। इसने हमारे खिलाफ कुत्ते दालू की सहायता की है।
पृथ्वी पर जाएगा? सोनलाल के चेहरे पर खतरनाक भाव फैले थे। बाकेलाल राठौर ने जोरदार थप्पड़ बंगाली के गाल पर मारा तो चीख कर लुढ़कता हुआ नीचे जा गिरा। उसका गाल फट गया था। होंठों से खून बहने लगा, वो जल्दी से सीधा हुआ। मुझे माफ़ कर दो। बंगाली हाथ जोड़कर गिड़गिड़ा उठा। पृथ्वी पर जाने के लालच में मेरा दिमाग खराब। तूने पारसनाथ को मौत के मुँह में पहुँचा दिया। जगमोहन आगे बढ़ा और दांत भींचकर उसके सिर के बालों को पकड़कर तीव्र झटके से उसे खड़ा किया। तेरे को नहीं मालूम जब वे लोग इसे गर्म सलाखों से दागेंगे तो उसका क्या हाल होगा। पारसनाथ मुँह नहीं खोलेगा तो बुरी मौत मरेगा। अगर फ़कीर बाबा की असलियत बता देता तो बाबा जाने किस मुसीबत में फंस जाएँगे। बहुत गलत काम कर दिया तूने। इसके साथ ही जगमोहन की ठोकरें और घूसे बंगाली पर बरसने लगे। सारा कमरा बंगाली की चीखों से गूंज उठा। महाजन जंगले की सलाह के पकड़े खूनी निगाहों से बंगाली को घूर रहा था। एक वक्त वह भी आया जब मार खाता बंगाली पिंजरे के पास पहुँचा तो महाजन ने फुर्ती के साथ बाहर बाहर निकाली और उसकी गर्दन के साथ लपेट ली और उसे भींच लिया। बंगाली झटपटा उठा। आँखें फटकर बाहर को आने लगी। दम घुटने से चेहरा लाल हो गया। यो तो इसो की जान लेने पे लगो हो। महाजन, जगमोहन तेज से स्वर में बोला, गर्दन छोड़ दे इसकी, जान से नहीं मारना। महाजन की लाल आँखें जगमोहन पर जा टिकी। कान खोलकर सुन ले, ये नहीं बचेगा। महाजन मौत के से अंदाज में गुर्रा उठा। ये बेवकूफ़ी कर गया तो कर गया तो तू तो मत कर। जगमोहन जल्दी से समझाने वाले स्वर में क्या उठा। हो सकता है सब ठीक रहे, पारसनाथ बच जाए और मुझे पारसनाथ की परवाह नहीं, महाजन ने दांत किटकिटा कर कहा। तो फिर गुस्सा कैसा? इस कमीने ने दालू की सहायता करने की कोशिश की है। तू नहीं जानता दालू को। उसकी सहायता करने वाला मेरा पहला दुश्मन होगा। ये अब मेरे हाथों मरकर ही रहेगा। इसके साथ ही महाजन बंगाली के गले पर बाहाँ का दबाव बढ़ाता जा रहा था। बंगाली मौत के करीब पहुँचा जा रहा था। महाजन, बंगाली, सॉरी, बाकेलाल राठौर आगे बढ़ा। तुम जानो हो दालों को, यो तो ना जानो, इसो से गलती गलती के साथों हुई। माफ़ी दे दो इसको, छोड़ दो। नहीं, महाजन की बाह का दबाव अंत तक बढ़ गया था। वह दरिंदा लग रहा था। बंगाली झटपटाया। जगमोहन जल्दी से आगे बढ़ा और महाजन की बाह बंगाली के गले से अलग करने की कोशिश की, परंतु उस वक्त तो महाजन पागल की हद को पार कर चुका था। भरपूर कोशिश के बाद भी वो महाजन की बाह से बंगाली का गला ना छुड़ा पाया। कुल मिलाकर आधा मिनट भी नहीं बीता होगा कि बंगाली का प्रतिरोध समाप्त हो गया। महाजन ने जब उसके शरीर का भार महसूस किया तो तीव्र गुर्राहट के साथ उसके गले से अपनी बाह हटा ली। बंगाली की टांगें मुड़ी और वो पिंजरे के पास ही नीचे जा गिरा। उसकी सांसों की डोर टूट चुकी थी, वो मर चुका था। हर किसी की व्याकुल गंभीर निगाह बंगाली के मृत शरीर पर टिकी थी। कर्मपाल सिंह के चेहरे पर दुख और अफसोस के भाव स्पष्ट नज़र आ रहे थे। देख लो, महाजन की चिल्लाहट में खतरनाक भाव थे और कान खोलकर सुन लो कि जो भी उस हरामी तालू की बात मानेगा, उसकी सहायता करेगा, मैं उसका इससे भी बुरा हाल करूँगा। पिंजरे में कैद ना होता तो इसकी बोटी बोटी करके तड़पा तड़पा कर इसकी जान लेता, लेकिन यह आसाद मौत मर गया। देर तक वहाँ सन्नाटा सा छाया रहा, कोई कुछ नहीं बोला। बार बार सबकी निगाह बंगाली की लाश पर जा रही थी। तन्ने तो आखिर वडी दो बंगाली को। बाकेलाल राठौर का हाथ मूछ पर पहुँचा। महाजन ने खा जाने वाली निगाहों से बाकेलाल राठौर को देखा। मारे बारों में का सोचो तुम? बाकेलाल राठौर मुस्कुरा पड़ा। महाजन की निगाह बारी बारी सब पर फिरने लगी। जगमोहन, महाजन की आवाज़ में तीखापन था। रुस्तम राव को गुलाब गुलाब लाल ने सज़ा के लिए पेशीराम के हवाले किया है। हाँ जगमोहन के माथे पर बल पड़े। उसे देखा? पारसनाथ हरामी दालू के पास है। हाँ थारा का मतलब वो हुए। देवराज चौहान और मोना चौधरी तिलिस में फंसे हैं और बाकी सब यहाँ हैं। महाजन की निगाह जगमोहन पर जा ठहरी। लेकिन लेकिन एक कम है, जिसके बारे में कोई खबर नहीं। सबकी निगाह एक दूसरे पर गई। फिर जगमोहन ने महाजन को देखा। कौन कम है? पाली, जो हमारे साथ था, एक्सपर्ट तारा तोड़, जिसके कंधे का घाव बाबा ने अपनी शक्ति के दम पर पल भर में ही ठीक कर दिया था। सोहनलाल बोला, ये जानने के लिए पढ़े अनिल मोहन का पूर्व प्रकाशित उपन्यास जीत का ताज। हाँ वही, महाजन ने भिचे होठों से कहा, मैं उसी की बात कर रहा हूँ। पाली कहाँ है? महाजन के होठों से भिचा सा स्वर निकला। इसका जवाब किसी के पास भी नहीं था। वो अभी कहीं फंसो हुए। सोहनलाल ने गोली वाली सिगरेट सुलगाकर कश लिया। तेरे को अपना पहला जन्म याद आ गया है? सोहनलाल ने उससे कहा, पूछा। पूरा नहीं, लेकिन काफ़ी कुछ याद आ गया है। महाजन ने होठ भींचे। हरामी दालू के बारे में तो सब याद है मुझे। तेरे को पिंजरे में क्यों बंद किया गया? क्योंकि मैं कुत्ते दालू के टुकड़े करने के लिए उस पर झपट पड़ा था। मार देता हरामजादे को और वो भी जानता है कि नील सिंह की ताकत। मालूम है उसे कि अगर वो मेरे हत्थे चढ़ जाता तो बच नहीं सकता था। क्या याद आया तेरे को पहले जन्म के बारे में? सोहनलाल का स्वर गंभीर था। महाजन की निगाह सब पर गई, चेहरे पर गंभीरता थी। हम लोगों में दुश्मनी की गहरी दीवारें खड़ी हो गई थी। तुम जगमोहन बांके, रुस्तम राव देवा की तरफ़ थे और मैं पारसनाथ मिन्नो की तरफ़। खून के प्यासे हो गए थे हम एक दूसरे के। हम लोगों में दुश्मनी की दीवारें हमने नहीं बल्कि दूसरों ने अपने मतलब के लिए खड़ी की थी। उनमें से एक दालू था, यही दालू। एकाएक महाजन के होठ भिसते जा रहे थे। एक वही बाबा था, फकीर बाबा। लेकिन बाबा को अपनी गलती का एहसास हो चुका है। तभी तो वो देवराज चौहान और मोना चौधरी में एक बार फिर दोस्ती कराना चाहता है। ऐसे और लोग भी थे और थे जिनकी वजह से पूरी नगरी तबाही की चपेट में आ गई थी। पूरी बात बताओ, सब कुछ कैसे कैसे हुआ? सबकी निगाह पिंजरे में बंद महाजन पर टिक चुकी थी। महाजन के होठ हिले, परंतु कोई शब्द नहीं निकला। क्या हुआ? क्या बताऊँ? महाजन की आवाज़ भारी हो गई। उन बातों को याद करने का भी मन नहीं करता तो होठों से कैसे निकलेंगे शब्द? जब मैं पूर्व जन्म की बातों को अपने दिलो दिमाग में बर्दाश्त कर लूँगा तो तब बताऊँगा। इस वक्त तो उन्हीं बातों की वजह से मैं खुद परेशान हुआ पड़ा हूँ। कहने के साथ ही महाजन ने पैंट में फंसी बोतल निकाली और नीचे बैठकर सलाखों से टेक लगाए होठों से बोतल लगा ली। किसी ने कुछ नहीं पूछा। सबके मस्तिष्क में उलझन थी कि वे यहाँ से कैसे और कब आज़ाद होंगे। पाली एक छोटे से मकान में था जो कि नगरी की बस्ती में स्थित था। वह मकान उसी, यह मकान उसी इंतहाई खूबसूरत युवती का था जो उसे जंगल में बाहों के घेरे में लेकर गायब हो गई थी। और उसके बाद पाली ने खुद को इसी घर में पाया और सामने वही खूबसूरत युवती मौजूद थी। तुम? पाली होश में आते ही सीधा होकर बैठ गया था। हाँ युवती दिलकश अंदाज में मुस्कुराई। कौन हो तुम? मैं कहाँ हूँ? मेरा नाम रानी है। तुम इस वक्त तिलिस्मी नगरी में मेरे घर पर हो, वो पुनः मुस्कुराई। तिलिस्मी नगरी में? पाली चौंका। हाँ मेरे बाकी साथी कहाँ हैं? उन्हें भी कोई ना कोई कैद कर लेगा और सेवक के काम पर लगा दिया जाएगा। मुझे कुछ मनुष्य के आने की खबर मिल गई थी, इसलिए मैं किसी एक मनुष्य को लेने चली आई।
उसने पाली के हाथ पर हाथ रखकर कहा, लेकिन मैं तुम्हें सेवक बनाकर नहीं रखूँगी। क्या मतलब? मैं तुम्हें अपने दिल में अपना राजा बनाकर रखूँगी। मैं कब से किसी भले आदमी की ज़रूरत महसूस कर रही थी, क्योंकि दालू बाबा के पास तो पंद्रह दिन में एक बार जाना पड़ता है और बाकी के दिन काटे नहीं कटते। नगरी का कोई व्यक्ति मेरे समीप आने का साहस नहीं करता, क्योंकि सब जानते हैं कि मैं दालू बाबा की सेवा करने जाती हूँ। ऐसे में मेरे पास आकर कोई दालू बाबा के हाथों मरना पसंद नहीं करेगा। ये दालू बाबा कौन है? इस नगरी का मालिक और मैं जानती हूँ वो बहुत बड़ा शैतान है। रानी गहरी सांस लेकर क्या उठी। अब तुम इसी मकान में रहोगे। किसी को मालूम नहीं होना चाहिए कि कोई मनुष्य मेरे पास रह रहा है। हम प्यार किया करेंगे, तुम्हें किसी चीज़ की कमी नहीं होने दूँगी। तुम मुझे कैद करके रखना चाहती हो? ऐसा मत कहो, मैं तुम्हें अपना बनाकर रखना चाहती हूँ। वैसे भी तुम यहाँ से बाहर निकलोगे तो तुम्हारे शरीर की महक से जान जाएँगे कि तुम मनुष्य हो और पकड़ कर अपनी सेवा में लगा लेंगे। यहाँ से वापस पृथ्वी पर तुम जा नहीं सकते, इसलिए चुपचाप मेरे साथ रहने में ही तुम्हारी भलाई है। रानी ने उसे समझाने वाले स्वर में कहा। पाली ने उसे देखा। तुम दालू बाबा के पास मत जाओ। दालू बाबा को इनकार करने की हिम्मत किसी में नहीं है। उसके आदमी नगरी की खूबसूरत लड़कियों को दालू बाबा की सेवा के लिए ले जाते और रात बीतते, बीतने के पश्चात उसे वापस पहुँचा देते। रानी ने कहा। पाली कुछ नहीं बोला। सब कुछ तुम्हारे सामने, फैसला तुम्हारे सामने। मैं ज़बरदस्ती तुम्हें अपने पास नहीं रखूँगी। पाली को नगरी के हालातों की जानकारी नहीं थी। इस तरह उसका बाहर जाना खतरे वाली बात भी हो सकती थी। जब तक कोई दूसरा रास्ता नहीं मिलता, तब तक उसने रानी के साथ रहने का मन बना लिया और कई दिनों से वो रानी के पास रह रहा था। उससे भरपूर प्यार पा रहा था। कुछ देर पहले ही दालू बाबा का बुलावा आ गया था रानी को। बुला लाने वाले दालू बाबा के आदमी के साथ ही रानी दालू बाबा की तरफ़ रवाना हो गई थी। दालू बाबा ने केसर सिंह को भीतर प्रवेश करते पाकर पूछा, परसों ने क्या नाम बताया उस गद्दार का, जो इन्हें पृथ्वी से लाया? दालू बाबा, केसर सिंह गहरी सांस लेकर क्या उठा, मेरी तो समझ में कुछ नहीं आता। क्या हुआ? दालू के माथे पर लकीरें गहरी हो गई। ये तो दोबारा जन्म लेकर आया परसू है। केसर सिंह परेशान से कह उठा, लेकिन लेकिन है ये पहले जन्म वाला परसू ही, वैसे ही पत्थर की तरह सख्त इंसान। दालू बाबा की आँखें कठोरता से सिकुड़ती जा रही थी। तो क्या परसू ने फ़कीर बाबा की असलियत के बारे में नहीं बताया? दालू बाबा अंगूठे से अपनी आँख मसलने लगा। दूसरी आँख एकटक केसर सिंह पर टिकी थी। नहीं, परसों अपना मुँह खोलने को तैयार नहीं। उसके शरीर को लोहे की गर्म सलाखों से जल्लादों ने दागा, परंतु वह उस फ़कीर बाबा का असली नाम बताने को तैयार नहीं। उसे जंजीरों से पीटा गया। उसके जिस्म में कीलें ठोकी गईं। उसे नमक वाले गर्म पानी में फेंका गया ताकि जख्मों में दर्द हो और वो मुँह खोल दे, परंतु पत्थर ने मुँह नहीं खोला। अंगूठे से आँख मसलना छोड़कर दालू बाबा ने दांत भींच लिए। ये कैसे संभव है कि इतनी कठोर यातना के पश्चात भी परसों मुँह खोलने पर विवश ना हो? ये बात संभव हो चुकी है दालू बाबा। परसों के शरीर की हालत ये है कि ज़र्रा ज़र्रा उसका मांस के लोथड़ों में बदल चुका है। उसे पहचान पाना कठिन हो रहा है। केसर सिंह ने कहा, उसे यातना देने के लिए उसके शरीर का कोई हिस्सा सलामत नहीं बचा, सिर्फ़ उसकी साँसें ही बाकी हैं। सांसों के बारे में कोई हुक्म हो तो मुझे परसों के पास ले चलो। दालू बाबा गुर्रा उठा।
आइए। दालू बाबा और केसर सिंह कमरे से बाहर निकलकर आगे बढ़े तो सामने से एक पहरेदार रानी के साथ आ रहा था। पास पहुँचते ही पहरेदार ने सलाम किया। मालिक, पहरेदार ने कुछ कहना चाहा। रानी को हमारे शयन कक्ष में पहुँचा दो। दालू बाबा ने क्षणिक ठिठक कर कहा, मैं अभी पहुँच रहा हूँ रानी, तब तक तुम स्नान करके श्रृंगार अपना लो। अवश्य दालू बाबा। रानी ने थोड़ा सा सिर झुकाया। दालू बाबा पुनः केसर सिंह के साथ आगे बढ़ गया। पारसनाथ की हालत देखते ही दालू बाबा के चेहरे पर अजीब से भाव उभरे। उसने केसर सिंह पर निगाह मारी, फिर पुनः पारसनाथ पर नज़रें टिका दी। पारसनाथ तो जैसे पहचाना नहीं जा रहा था। सिर से पाँव तक जख्मी जख्म थे। गम सलाह के दागे जाने के गहरे निशान थे। जंजीरों से पिट जाने की वजह से उसके जख्म और शरीर के अन्य हिस्से उधड़ चुके, उधड़े हुए थे। शरीर के कई हिस्सों में कीलें ठुकी स्पष्ट नज़र आ रही थी। जिस्म के बाकी बचे हिस्सों पर गर्म पानी की वजह से फफोले उभरे स्पष्ट नज़र आ रहे थे। उसके जिस्म का ऐसा कोई हिस्सा नहीं था जो जख्मी ना हो। स्पष्ट नज़र आ रहा था कि पारसनाथ के साथ यातना के दौरान हर उस हद को भी पार कर लिया गया था जिसे कि इंसान सरलता से पार नहीं करता। पारसनाथ इस वक्त बेहोश था। दालू बाबा ने अच्छी तरह से पारसनाथ का शरीर देखा, फिर केसर सिंह से बोला, केसरे, इसका हाल तो बहुत बुरा हुआ है। यही तो मैं आपसे कह रहा था कि हैरत है कि इतनी यातना के पश्चात भी परसू ने मुँह नहीं खोला। दालू बाबा के होठ सिकुड़ गए। मैंने पहले ही कहा है कि ये तो वही परसू है जो पत्थर की तरह कठोर और सख्त जान हुआ करता था। अजीब बात है, दोबारा जन्म लेने पर भी परसू उतना ही ताकत वाला है। दालू बाबा के चेहरे पर सोच के भाव नाच रहे थे। निगाहें बेहोश पारसनाथ पर ही थी। अब आप ही आदेश दें कि परसों का क्या किया जाए। केसर सिंह ने कहा, इसके शरीर का हाल तो आप देख ही रहे हैं, कहें तो इसकी सांसों की डोर तोड़ दूँ। नहीं केसरे, ऐसी भूल मत करना। दालू बाबा ने हाथ हिलाकर कहा, मैं हर हाल में फ़कीर बाबा की असलियत जानना चाहता हूँ। वो धोखेबाज हमारी नगरी का है और इतनी हिम्मत किसमें आ गई कि मेरी नगरी में रहकर मुझसे ही धोखेबाजी करे। लेकिन दालू बाबा, यातना देने के लिए परसों के शरीर का कोई हिस्सा सलामत नहीं बचा। इसे और यातना दी गई तो इसके शरीर से इसकी जान निकल सकती है। इसे ठीक करो, इसके जख्मों को दुरुस्त करो, इसे दोबारा इस काबिल बना दो कि यातना दी जाए। इस बार पहले से भी ज़्यादा भयानक यातना देना। तब भी परसों मुँह ना खोले तो दोबारा इसे ठीक करके पुनः यातना देना आरंभ कर दो। इस सिलसिले को तब तक कायम रखो जब तक कि यह फ़कीर बाबा की हकीकत ना बता दे कि नगरी में वो किस रूप में मौजूद है। लेकिन इस बात का ध्यान रखना कि किसी भी हालत में हकीकत बताने से पहले इसके प्राण शरीर से बाहर न निकल सकें। मैं ऐसे ही करूँगा दालू बाबा। किसी को गुलाब चंद के पास भेजकर खबर मंगवाओ कि तिलिस्म में मौजूद देवा और मिन्नों की क्या हालत है। अभी तक वे ज़िंदा हैं या वे अपनी जान गंवा चुके हैं? मैं अभी किसी को गुलाब लाल के पास भेज रवाना करता हूँ। गुला दालू बाबा ने सिर हिलाया और कमरे में क्या तो उन मनुष्य को भरपेट खाना देते रहना। हाकिम को बुलाने के लिए अगर अनुष्ठान अगर अनुष्ठान करना पड़ा तो मनुष्य का लहू आसानी से मुझे हासिल हो जाएगा। जी, ये बात मुझे अच्छी तरह याद है। केसर सिंह ने फ़ौरन सिर हिलाया। दालू बाबा पलटा और वहाँ से बाहर निकलता चला गया।
दालू बाबा अपने शयन कक्ष में पहुँचा तो ठिठक गया। मस्तिष्क का सारा तनाव जाने कहाँ गायब हो गया। होठों पर मुस्कान फैलती चली गई, नज़रें रानी पर टिकी रहीं। रानी आज खूबसूरती का कहर आ रही थी। पीली केसर युक्त साड़ी पहन रखी थी, उसका जिस्म श्रृंगारों से लदा था। होठों पर लिपस्टिक, माथे पर बिंदिया, गले में हीरे जवाहरातों का दमकता सेट, कलाइयों में कंगन और खनकती चूड़ियाँ, पाँव में सोने के कड़े, कमर में सोने की ऐसी खूबसूरत जंजीर बंधी थी कि देखते ही बन रही थी। कानों में लटकते लंबे झुमके। इतनी खूबसूरत दालू बाबा को वो पहले नहीं लगी थी। उसे इस तरह देखते पाकर रानी खिलखिलाई। तुम तो इस तरह मुझे देख रहे हो जैसे पहली बार देखा हो। हँसी रोकते हुए रानी कह उठी। हाँ दालू बाबा खुलकर मुस्कुराया। आज तो देखकर ऐसा ही लगता है कि तुम्हें पहली बार ही देखा है। पहले कभी तुम इतनी खूबसूरत नहीं लगी। मैं तो हुई तुम्हारी। पहले कभी पार की नज़रों से तुमने नहीं देखा। कोई बात नहीं रानी, आज मैं तुम्हें मन भर के देखूँगा। कहते हुए दालू बाबा आगे बढ़ा और रानी को अपनी बाहों में ले लिया। एक पल बीता, दूसरा पल बीता, तीसरा पल पूरा होने से पहले ही दालू बाबा ने रानी को अपने से जुदा करते हुए ज़ोर से धक्का दिया तो वो लड़खड़ाती हुई चार पाँच कदम पीछे हट गई। चेहरे पर हैरानी के अजीब से भाव उभर आए। वो समझ नहीं पाई कि दालू बाबा ने उसे धक्का क्यों दिया है। दालू बाबा के चेहरे पर निगाह पड़ते ही रानी चौंकी। दालू बाबा का चेहरा सुलग रहा था। वहाँ क्रोध ही क्रोध था, आँखें लाल सुर्ख हो गई थी। उत्तेजना से मुट्ठियाँ भिज गई थी। पूरा जिस्म जैसे कांपता सा लग रहा था। क्या हुआ? रानी के होठों से अवाक सा स्वर निकला। बदजात, तेरे जिस्म से मनुष्य की महक आ रही है। दालू बाबा गुर्रा उठा। रानी चौंकी। मनुष्य की महक? उसके होठों से हड़बड़ाया सा स्वर निकला। तुम्हारे बदन पर किसी मनुष्य ने हाथ लगाया है। उसने तुम्हारे हर अंग को छुआ है। अपने रूप यौवन का रसपान तुम किसी मनुष्य को करा चुकी हो। दालू बाबा दहाड़ा। रानी के चेहरे पर घबराहट के भाव उभरे। दालू बाबा क्रोध के सागर में डूब चुका था। क्या तेरे को मालूम नहीं कि दालू बाबा सिर्फ़ उसी लड़की को अपने शयन कक्ष में आने देता है जो सिर्फ़ दालू बाबा की ही हो? और किसी मर्द ने उसके जिस्म को हाथ ना लगाया? और तुम्हारे शरीर के हर जर्रे से मनुष्य की महक आ रही है। दालू बाबा का गुस्सा सातवें आसमान पर था। रानी का शरीर भय की वजह से कांपने लगा। दालू बाबा अंगूठे से आँख मसलने लगा। दूसरी सुर्ख आँख रानी पर थी। बता, कौन है वो मनुष्य? प, पाली नाम है उसका। कहाँ है वो? मेरे घर पर। रानी की आवाज़ काँप रही थी। कहाँ से मिला तुझे? जंगल में मैं उसे कैद करके नगरी में अपने घर पर ले आई थी। रानी के चेहरे पर खौफ की परछाइयाँ नाच रही थी। मुझ पर रहम करो दालू बाबा, बहुत बड़ी भूल हो गई मुझसे, फिर कभी भी ऐसी भूल नहीं होगी। उस मनुष्य ने मुझे बहका दिया था। दालू बाबा ने आँख से अंगूठा हटा और कहर से मुस्कुराया। भूल तो भूल ही होती है, और दालू बाबा ने कभी भी किसी को क्षमा करना नहीं सीखा। बेशक तुम बहुत खूबसूरत हो, तुम्हारी खूबसूरती का जवाब नहीं, लेकिन तुम्हारे जिस्म दूसरे के हाथ लग चुके हैं, इसलिए मेरे लिए तुम रहो या ना रहो, अब मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे क्षमा कर दो दालू बाबा। रानी की आँखों में आँसू बहने लगे। दालू बाबा एकाएक होठों ही होठों में कुछ बड़बड़ाने लगा। मात्र तीस सेकंड उसके होंठ हिले, फिर उसका हाथ उस दिशा की तरफ़ उठा जिस तरफ़ खड़ी रानी आतंक भरी निगाहों से उसे देख रही थी। अगले ही पल जहाँ रानी खड़ी थी वहाँ रानी नहीं मौजूद थी। उसकी जगह पर नीचे फर्श पर पीली सी खूबसूरत चिड़िया बैठी हुई थी। दालू बाबा के बड़बड़ाते होठ थम गए। होठों पर जहरीली मुस्कान थी। अपने किए की सज़ा भुगत, अब तू हमेशा चिड़िया ही बनी रहेगी। जा, चली जा यहाँ से। अगले ही पल चिड़िया उड़ी और खुली खिड़की से बाहर निकलती चली गई।
दालू बाबा ने आगे बढ़कर जंजीर खींची तो घंटा बजा। पहरेदार भीतर आया। जी, रानी के घर जाओ, वहाँ एक मनुष्य छिपा बैठा है, उसे कैद करके हमारे सामने पेश करो। जो हुक्म। कहने के साथ ही पहरेदार बाहर निकलता चला गया। इस तरह पाली को भी कैद करके उसी कमरे में पहुँचा दिया गया जहाँ बाकी सब थे। उन सबको देखकर पाली खुश हुआ कि अपनों में आ पहुँचा है, लेकिन बंगाली की लाश देखकर वह व्याकुल अवश्य हुआ। उसे छोड़ने आए पहरेदार खामोशी से बंगाली की लाश को लेकर वहाँ से चले गए। शुभ सिंह, जिसे मोना चौधरी ने तिलिस्मी कैद से आज़ाद किया था, जो कमरे में पत्थर का बुत बना लेटा दालू बाबा की दी सज़ा को भुगत रहा था। मोना चौधरी को विदा करने के बाद शुभ सिंह दालू बाबा से मिला और उसके बाद अपने पुराने साथियों की तलाश में निकल गया था। भरपूर चेष्टा के पश्चात उसे दो साथी मिले, एक प्रताप सिंह, दूसरा कीरत लाल। दोनों इस वक्त शांत ज़िंदगी व्यतीत कर रहे थे। शुभ सिंह को देखकर पहले तो वे चौंके, फिर खुशी से उसे गले लगा लिया। प्रताप सिंह से खुशी रोके न रुक रही थी। शुभ, तेरे सामने होने का मतलब है कि कुलदेवी आ गई है। प्रताप सिंह क्या उठा? ठीक बोला तू। शुभ सिंह ने खुशी से बताया, देवी ने ही मुझे दालू बाबा के द्वारा दी गई तिलिस्मी कैद से आज़ाद करवाया हमारी कुलदेवी आ गई है। तुम्हें सज़ा देने की ज़रूरत ही नहीं थी। दालू बाबा ने जानबूझकर तुम्हें कैद में डाला। कीरत लाल कह उठा, और ऐसा दालू बाबा ने इसलिए किया कि तुम्हारे होते हुए वो अपनी साजिशों में कामयाब नहीं हो सकता था। तुम्हारी मौजूदगी में वो मुद्रा ना तो बेला को टेढ़ी आँख से भी नहीं देख सकता था। शुभ सिंह गंभीर हो उठा। हाँ कुछ बातें मुझे मालूम ही हैं, शुभ सिंह ने कहा। दालू ने तिलिस्मर ही नहीं, पूरी नगरी पर कब्जा किया हुआ है। नगरी का समय चक्र रोक रखा है। उसने ऐसी घेराबंदी कर रखी है कि कोई उसके खिलाफ नहीं बोल सकता। प्रताप सिंह के चेहरे पर गुस्सा नज़र आने लगा। दालू बाबा की ताकत को कम करना होगा, तभी उसकी घेराबंदी तोड़ी जा सकती है, कीरत लाल ने कहा। लेकिन उसकी ताकत कम कैसे होगी? शुभ सिंह ने पूछा। सबसे पहले उससे वो ताज हासिल करना होगा जिसमें मौजूद असीम शक्तियों का वह फ़ायदा उठा। नहीं, प्रताप सिंह ने टोका। उस ताज को तो दालू ने तिलिस्मी पहरेदारी में रखा हुआ है और पक्के तौर पर ऐसा इंतज़ाम कर रखा होगा कि किसी भी हाल में कोई उस तक ना पहुँच सके। हाँ, कीरत लाल ने होठ पीछे ये बात तो तेरी सही है। कुछ देर उनके बीच खामोशी रही। तुम दोनों दालू बाबा के खिलाफ मेरी सहायता करने को तैयार हो? शुभ सिंह बोला। हाँ, अब तो कुलदेवी आ गई है, हमें किसका डर? देवी दालू बाबा का बुरा हाल कर देगी। ठीक कहते हो, लेकिन एक समस्या सामने आ रही है। शुभ सिंह चिंता भरे स्वर में क्या उठा? कैसी समस्या? देवा इस वक्त तिलिस्म में भटक रही है। देवी इस वक्त तिलिस्म में भटक रही है और पहले की ज़िंदगी की बातें भूली हुई है। ऐसे में दालू का मुकाबला करना कठिन हो जाएगा देवी के लिए। शुभ सिंह ने दोनों को देखा। सबसे पहले हमें देवी को तिलिस्म से निकालना है और उसे बीते जन्म की एक एक बात याद करानी है ताकि दालू के जाल को देवी तोड़ दे, वरना दालू देवी को नुकसान भी पहुंचा सकता है। तुम ठीक कहते हो, कीरत लाल फौरन बोला। मैं पुराने विश्व साथियों को इकट्ठा, अभी ज़रूरत नहीं है किसी और को इकट्ठा करने की, क्योंकि हमें तिलिस्म में जाकर देवी को तलाश करके उसको बीते जन्म की बातें याद करानी है, और मैं नहीं चाहता कि तिलिस्म में हमारे प्रवेश करने के बारे में गुलाब लाल जान जाए। ऐसा हुआ तो वो हमारे लिए रुकावट पैदा करेगा, इसलिए ज़्यादा लोगों के साथ तिलिस्म में जाना ढोल पीटने के बराबर होगा। तुम ठीक कहते हो शुभ सिंह, कीरत लाल ने सोच भरे स्वर में कहा।
तिलिस्म में चलने की तैयारी करें। प्रताप सिंह के स्वर में उत्साह उत्साह था। देवी तिलिस्म में किस दिशा में है ये मालूम करने में वक्त भी लग सकता है। और तीनों तिलिस्म में जाने की तैयारी करने लगे। देवराज चौहान और मोना चौधरी को आगे बढ़ते बढ़ते दो दिन बीत गए थे। वो जो रास्ता शुरू हुआ था खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। थकान उनके शरीरों में भरी हुई थी। चेहरों से स्पष्ट नज़र आ रही थी। जब आगे बढ़ना कठिन हो जाता है तो कुछ देर रुककर भी आराम कर लेते। काली बिल्ली मोना चौधरी के कंधे पर चुप्पी साधे बैठी थी। भूख लगती तो खाना तिलिस्मी खंजर या बेला के दिए लकड़ी के टुकड़े से प्राप्त कर लेते। मुझे नहीं लगता कि ये रास्ता समाप्त होगा, मोना चौधरी कह उठी। हमें आगे बढ़ने की दिशा बदलनी चाहिए। देवराज चौहान ने सीधे रास्ते पर दूर तक निगाहें दौड़ाते हुए कहा, रास्ता है तो रास्ता है तो कहीं ना कहीं तो ख़त्म हो गई। दो दिन हो गए हमें आगे बढ़ते हुए, मोना चौधरी बोली। हम यहाँ की राहों से अनजान हैं। रास्ता है तो हम उसी पर आगे बढ़ेंगे, क्योंकि किसी भी दिशा में बढ़ें, उसका अंत कहाँ होगा हमें नहीं मालूम। देवराज चौहान ने गंभीर स्वर में कहा, इसलिए हम इसी रास्ते पर आगे बढ़ें तो ठीक रहेगा। खतरा तो हर तरफ़ से हमारे सामने आना ही है। मोना चौधरी ने होठ हिलाकर देवराज चौहान को देखा। सिकोड़ कर देवराज चौहान को देखा। खतरों का मुकाबला किए बिना तिलिस्म में आगे नहीं बढ़ा जा सकता, मोना चौधरी बोली। सबसे बड़ी दिक्कत हमारे सामने तो यह है कि हमें यह नहीं मालूम कि तिलिस्म से बाहर कैसे निकलना है, देवराज चौहान ने कहा। तिलिस्म से बाहर निकलने के लिए अवश्य किसी खास क्रिया को अंजाम दिया जाना चाहिए, और वो क्रिया क्या है, उसका हमें ज़रा भी ज्ञान नहीं। मोना चौधरी ने सोच भरे स्वर में कहा, तुम ठीक कहती हो। दोनों तेज़ी से आगे बढ़े जा रहे थे। कुछ खा लें, रुकने से आराम भी हो जाएगा, मोना चौधरी बोली। मुझे कोई ऐतराज़ नहीं, यहाँ हमारे सामने कौन सी मंजिल है जहाँ ठीक वक्त पर हमें पहुँचना है। कहने के साथ ही देवराज चौहान मुस्कुराया और रुक गया। मोना चौधरी भी रुकी और कमर पर बंधे खंजर को छूकर बुदबुदाई, हमारे लिए खाने का इंतज़ाम करो। अगले ही क्षण सामने टेबल और दो कुर्सियाँ नज़र आने लगी। टेबल पर कई तरह के गर्म खाने मौजूद थे। उनकी महक उनकी सांसों से टकराने लगी। काली बिल्ली कंधे से छलांग मारकर नीचे जा बैठी। दोनों कुर्सियों पर बैठे और खाना शुरू कर दिया। हमारे साथी मालूम नहीं किस हाल में होंगे, मोना चौधरी ने कहा। वे जहाँ भी होंगे कम से कम खुशी से भरे हाल में तो होंगे नहीं, देवराज चौहान ने उसे देखा। मोना चौधरी की निगाह देवराज चौहान पर जा टिकी। ये भी तो हो सकता है कि वे भी हमारी तरह तिलिस्म में कहीं फंसे हों, मोना चौधरी के होठों से निकला। हो सकता है, लेकिन ऐसा ना ही हो तो अच्छा है। क्यों? यहाँ कदम कदम पर मौत है। तिलिस्म में वे आसानी से अपनी जान गंवा सकते हैं। मोना चौधरी ने होठ भींच कर सिर हिलाया और खाने लगी। बाबा, यहाँ पर हमें ताज हासिल करने के लिए लाए थे, देवराज चौहान बोला, लेकिन अब ताज को भूलकर दूसरी मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। फ़कीर बाबा ने हमारी आड़ में अपना कोई मकसद हल करने की चेष्टा की है। वो कैसे? देवराज चौहान ने मोना चौधरी को देखा। तुमने बताया कि पिछले डेढ़ सौ बरस से तुम्हारे पहले जन्म का परिवार तिलिस्म में कैद है। तुम उन सबसे मिल चुके हो और वे तुम्हारे इंतज़ार में थे कि तुम आओगे और उन्हें आज़ाद करवाओगे। हाँ, देवराज चौहान ने सिर हिलाया। और दालू बाबा जो भी है उसने नगरी का समय चक्र रोक रखा है। ना तो कोई मर सकता है और ना ही कोई पैदा हो सकता है। ये बात भी तुम्हारे परिवार वालों ने तुम्हें बताई? देवराज चौहान ने सहमति में सिर हिलाया। इधर जगह जगह तिलिस्म से बाहर खड़े हुए महल में और तिलिस्म में भी मेरे पत्थर के बुत खड़े हैं। मुझे देखने वाले मुझे कुलदेवी कहते हैं।
या देवी कहते हैं। एक पत्थर के बुत को हाथ लगाते ही वो धीरे धीरे पत्थर से इंसान में बदल गया। उसने बताया कि दालू बाबा ने सज़ा के तौर पर उसे बुत बनाया था और कहा था कि देवी ही आकर तुम्हें सज़ा से मुक्ति दिलाएगी और उसे मुक्ति मिल गई। उसने बेहद विश्वास के साथ कहा कि मैं ही वो देवी हूँ, परंतु मनुष्य हूँ और बीते जन्म की याद भूली हुई हूँ। देवराज चौहान मोना चौधरी को देखता रहा। इधर तुमने बताया कि बेला नाम की मेरी कोई बहन है, जो तुमसे मिल चुकी है और तुम्हारी सहायता भी कर रही है। यानी कि इन सब बातों को मद्देनज़र रखकर विश्वास के साथ ये कहा जा सकता है कि फ़कीर बाबा हमें कुछ बताने, याद कराने की कोशिश कर रहे हैं जिसमें उनका अपना कोई मतलब है। मैं तुम्हारी बात से सहमत हूँ, लेकिन इसमें हमारा भी फ़ायदा है, देवराज चौहान ने कहा। कैसा फ़ायदा? जैसा कि मेरे पूर्व जन्म के परिवार के सदस्य जो कि आज कैदी बने हुए हैं, कम से कम मैं उन्हें कैद से आज़ाद तो करवा सकता हूँ। उन्हें गुरुवर ने कहा था कि देवी ही आकर तुम लोगों को कैसे छुड़ाएगा, देवा ही आकर तुम लोगों को कैसे छुड़ाएगा। गुरुवर कौन है मैं नहीं जानता, परंतु उन सबको गुरुवर की बात पर पूरा विश्वास रहा और दोबारा जन्म लेकर ही सही मैं वापस आया। इससे उनका विश्वास और पक्का हुआ कि वो कैसे आज़ाद हो जाएँगे। मोना चौधरी ने खाते खाते देवराज चौहान को देखा, लेकिन वक्त आने पर तुम अपने परिवार वालों को तिलिस्मी कैद से कैसे निकालोगे? मोना चौधरी ने पूछा। ये रास्ता इतना आसान तो होगा नहीं। देवराज चौहान के चेहरे पर सोच के भाव उभरे। ये मैं नहीं जानता कि अपने पूर्व जन्म के परिवार और बस्ती वालों को तिलिस्मी कैसे कैसे छुटकारा दिलाऊँगा। नगरी के रुके समय चक्र को भी पुनः चालू कर देना चाहता हूँ। जो भी हो, ये दोनों काम पूरे करने के पश्चात ही पाताल लोक से जाऊँगा। देवराज चौहान की धीमी आवाज़ में पक्कापन था। देवराज चौहान, ये मत भूलो कि इस वक्त हमारे सिरों पर मौत नाच रही है। हम अमर नहीं हैं। तुम जो काम करने को कह रहे हो, उससे पहले मौत तुम्हें अपने में समेट सकती है, मोना चौधरी ने गंभीर स्वर में कहा। जानता हूँ। देवराज चौहान पहले वाले सर में बोला, मैं मौत और बुरे वक्त को कभी नहीं भूलता। अब तक जो हुआ है अच्छा ही हुआ है और आगे भी जो होगा अच्छा ही होगा। तभी मोना चौधरी की निगाह तीस चालीस कदम दूर जा टिकी, जहाँ बेहद खूबसूरत युवक खड़ा था और मुस्कुराता हुआ उसे देख रहा था। उसे देखते पाकर खूबसूरत युवक ने उसे पास आने का इशारा किया। मोना चौधरी की आंखें सुकड़ी, वो उसे ही देखती रही। उस खूबसूरत युवक ने पुनः मोना चौधरी को पास आने का इशारा किया। तुम जानते हो उसे? मोना चौधरी के होठों से निकला। किसे? देवराज चौहान खाना खा रहा था। उधर देखो। देवराज चौहान ने उधर देखा जिधर मोना चौधरी ने देखने को कहा, लेकिन वहाँ उसे कुछ भी नज़र नहीं आया। पहले कभी देखा उसे? किसकी बात कर रही हो? मुझे तो कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। देवराज चौहान ने उसे देखा। मैं उस खूबसूरत युवक की बात कर रही हूँ जो उधर खड़ा है और मुझे बुला रहा है। देवराज चौहान ने फिर उस तरफ़ देखा जिधर मोना चौधरी ने कहा था। इस बार भी उसे कुछ नज़र नहीं आया। मुझे नहीं मालूम था कि तुम्हें मजाक करने की आदत है। कहने के साथ ही देवराज चौहान खाने में व्यस्त हो गया। मोना चौधरी ने घूर कर देवराज चौहान को देखा और मुझे भी नहीं मालूम था कि उसे देखकर तुम्हें जलन होने लगेगी, क्योंकि वो तुमसे ज़्यादा खूबसूरत है। मोना चौधरी के लहजे में तीखापन आ गया। देवराज चौहान ने मोना चौधरी को देखा। तुम खाते रहो, मैं उससे मिलकर आ रही हूँ। कहने के साथ ही मोना चौधरी कुर्सी से उठ गई। देवराज चौहान ने उलझन भरी निगाहों से मोना चौधरी को देखा, फिर उधर नज़र मारी, परंतु उसे खूबसूरत युवक तो क्या बूढ़ा भी देखने को नहीं मिला, जबकि मोना चौधरी के कदम उस तरफ बढ़ रहे थे।
तभी देवराज चौहान के कानों में बेला की बेचैन फुसफुसाहट पड़ी। मिन्नो को रोको देवा, वो खूबसूरत युवक तिलिस्मी ताकत से बनाया गया है। दालू बाबा का जाल है वो, मिन्नो की मौत के लिए। वो तिलिस्मी युवक मिन्नो की जान ले लेगा। देवराज चौहान चौंका, तुम किस तिलिस्मी युवक की बात कर रही हो, जिसके पास मिन्नो जा रही है? बेला की फुसफुसाहट में व्याकुलता के भाव थे। मोना चौधरी भी किसी युवक की बात कर रही थी, लेकिन मुझे तो कोई नज़र नहीं आ रहा। देवराज चौहान के माथे पर बल नज़र आने लगे थे और चेहरे पर उलझन से भरे भाव। ओह, समझी। बेला की फुसफुसाहट कुछ तीव्र हो गई। खूबसूरत मनुष्य तिलिस्मी चाल के रूप में मिन्नो की मौत बनाकर भेजा गया है। वो सिर्फ़ मिन्नो को ही नज़र आएगा, तुम्हें नहीं, क्योंकि वो मिन्नो की मौत है। देवा मिन्नो को बचा लो। किसी तरह मिन्नो जब उस तिलिस्मी युवक के करीब पहुंचेगी तो वो मिन्नो को अपने प्रभाव में ले लेगा। तब मिन्नो कुछ भी सोचने समझने के काबिल नहीं रहेगी। उसके कहने पर मिन्नो उसकी बाह में समा जाएगी और वो तिलिस्मी युवक उसे बाहों में भींच कर उसके जिस्म की सारी हड्डियाँ तोड़ देगा। तब मिन्नो खुद को उसकी बाहों से आज़ाद नहीं करा सकेगी। देवराज चौहान फ़ौरन उठ खड़ा हुआ। मोना चौधरी की तरफ़ देखा। मोना चौधरी धीमे कदमों से आगे बढ़ रही थी। लेकिन मुझे तो तिलिस्मी युवक नज़र नहीं आ रहा, मैं उसे कैसे बचाऊं? देवराज चौहान विवश स्वर में बोला। बेला की आवाज़ नहीं आई। मोना चौधरी! देवराज चौहान ने पुकारा, परंतु मोना चौधरी आगे बढ़ती रही। देवराज चौहान के पुकारने का उस पर कोई असर नहीं हुआ। मिन्नो तिलिस्मी युवक के प्रभाव में आ चुकी है, उसका अपने पर बस नहीं रहा। बेला की फुसफुसाहट उसके कानों में पड़ी। तुम्हें फ़ौरन ही कुछ करना होगा देवा। मुझे तो वो युवक नज़र नहीं आ रहा, देवराज चौहान दांत बीच कर बोला। ऐसे में मैं क्या कर सकता हूँ? वो मुझे नज़र आ रहा है। बेला की फुसफुसाहट में गुस्सा झलका। मैं तुम्हारी सहायता करती हूँ। कैसे? देवराज चौहान बुदबुदाया। अपने पैरों के पास देखो। देवराज चौहान ने नीचे देखा। देखते ही देखते पाँव के पास छोटा सा पत्थर आ गिरा। इस पत्थर को उठाओ देवा। देवराज चौहान ने तुरंत पत्थर को उठाया। समय बहुत कम है। बेला की व्याकुलता से भरी फुसफुसाहट कानों में पड़ी। जल्दी से मिन्नो की तरफ़ भागो। मिन्नो के पास नहीं रुकना, उसे पार करते जाना, और जब मैं कहूँ रुक जाना। देवराज चौहान फुर्ती के साथ दौड़ा। मोना चौधरी को पार करता चला गया। मोना चौधरी सुध बुध खो चुकी थी। उसकी निगाह सिर्फ़ उस खूबसूरत युवक पर ही थी। धीमे धीमे कदमों से वो आगे बढ़ी जा रही थी। अब युवक और उसके बीच सिर्फ़ दस कदम का फासला शेष रहा था। रुक जाओ देवा। बेला की फुसफुसाहट कानों में पड़ते ही देवराज चौहान रुका। वो उस खूबसूरत युवक को नहीं देख पा रहा था, जबकि वो देवराज चौहान से मात्र तीन कदम दाईं तरफ़ दूर था और मोना चौधरी को करीब आता पाकर मुस्कुराते युवक ने अपनी दोनों बाहें फैला दी थी। उसका पूरा ध्यान मोना चौधरी पर था। देवराज चौहान के पास आने को उसने ज़रा भी तवज्जो नहीं दी थी, एक बार भी उसे नहीं देखा था। देवा, बेला की परेशान फुसफुसाहट कानों में पड़ी। जल्दी से अपना हाथ ऊपर उठाओ। देवराज चौहान ने फ़ौरन पत्थर वाला हाथ ऊपर उठा लिया। अपने दाईं तरफ़ तीन कदम की दूरी पर वे युवक है। हाथ में पकड़ा पत्थर उससे टकराना चाहिए, वक्त बहुत कम है। हाथ को थोड़ा सा और दाईं तरफ़ घुमाओ। देवराज चौहान ने ऐसे ही किया। अब ठीक है। बेला की अधीर फुसफुसाहट कानों में पड़ी, जैसे पत्थर को पकड़ा है, इसे इसी तरह पाँच फीट की ऊंचाई के सीध में आगे फेंक दो। मोना चौधरी धीमी चाल में आगे बढ़ती देवराज चौहान के पास से निकली। युवक सामने बाहें फैलाए मौजूद था और सिर्फ़ दो कदम बाकी बचे थे उसकी बाहों में सिमटने के लिए। अगले ही पल बेला के कहे मुताबिक देवराज चौहान ने पत्थर फेंक दिया।
जो कि बाहें फैलाए युवक के सीने पर जा लगा। देवराज चौहान के लिए तो युवक अदृश्य था, परंतु उसने चिंगारियाँ और धुआँ उठते अब स्पष्ट देखा। छाती पर वो पत्थर लगते ही खूबसूरत युवक जोरों से चीखा। उसकी छाती में गड्ढा बन गया। वहाँ से चिंगारियाँ और धुआँ उठने लगा। अगले ही पल उसमें आग लग गई। वो युवक सिर से पाँव तक आग की लपटों में घिर गया और फिर देखते ही देखते आग में जलता शरीर गायब हो गया। देवराज चौहान ये सब नहीं देख पाया, सिर्फ़ धुआँ और चिंगारियाँ ही देखी थी उसने। मोना चौधरी के मस्तिष्क को तीव्र झटका लगा। लगा जैसे वो नींद से जागी हो। अजीब सी निगाहों से वो आसपास देखने लगी। फिर देवराज चौहान पर निगाह जा टिकी। क्या हुआ? मोना चौधरी के होठों से निकला, मैं मैं यहाँ कैसे? देवराज चौहान मुस्कुराया। वो खूबसूरत युवक जिसे देखकर मुझे जलन हुई थी तो मुझसे मिलने यहाँ आई थी। ओ हाँ कहाँ गायब हो गया वो? मोना चौधरी को जैसे ध्यान आया, आसपास देखा, वो तुम्हारी जान लेने आया था और मुझे नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन तुम्हारी बहन बेला के प्रयत्न से तुम्हारी जान बच गई। देवराज चौहान ने गहरी सांस लेकर कहा, क्या मतलब? मोना चौधरी के चेहरे पर अजीब से भाव उभरे। देवराज चौहान ने सारी बात उसे बताई। मोना चौधरी के चेहरे पर विश्वास, अविश्वास के भाव नाचने लगे। अजीब हैरत भरी बात है, मुझे विश्वास नहीं आ रहा। आखिरकार मोना चौधरी के होठों से निकला। देवराज चौहान ने सिगरेट सुलगा ली। काली बिल्ली पास आकर छलांग मारते हुए मोना चौधरी के कंधे पर आ बैठी। बेला मुझसे बात क्यों नहीं करती? मोना चौधरी ने उसे देखा। इस बात का जवाब मेरे पास नहीं है। देवराज चौहान ने गंभीर स्वर में कहा। दोनों के बीच कई पलों तक खामोशी रही। यहाँ से आगे चलें? देवराज चौहान ने कहा। मोना चौधरी ने सहमति में सिर हिला दिया। तब शाम ढल रही थी। देवराज चौहान और मोना चौधरी चार घंटों से बराबर चलते जा रहे थे, परंतु वो रास्ता अभी तक ख़त्म नहीं हुआ था। उस चौड़े रास्ते के दोनों तरफ़ तरह तरह के पेड़ लगे हुए थे। कभी फूलों की क्यारियाँ नज़र आने लगती, रास्ता कहीं भी ख़त्म नहीं होता नज़र आ रहा था। मेरे ख्याल में ये रास्ता किसी खास जगह पहुंचकर समाप्त होता है, मोना चौधरी बोली। हो सकता है। देवराज चौहान ने सिर हिलाया। तीसरा दिन भी खत्म होने वाला है, परंतु रास्ता खत्म होने को नहीं आ रहा। स्पष्ट है कि वह रास्ता हमें किसी खास जगह ले जा रहा है। मेरी मानो तो रास्ता बदल लेते हैं। देवराज चौहान ने मुस्कुराकर मोना चौधरी को देखा। अगर तुम्हें किसी रास्ते का राह का ज्ञान है तो बता दो, उस तरफ़ चल पड़ते हैं, देवराज चौहान ने कहा। मोना चौधरी भी मुस्कुराई। अगर मालूम होता तो पहले ही तुम्हें बता चुकी होती। उसी पल देवराज चौहान की निगाह रास्ते के किनारे मौजूद पेड़ के तने पर पड़ी तो वो ठिठक गया। चेहरे पर अजीब से भाव आ गए। आँखें सिकुड़कर छोटी हो गई। उस पेड़ के तने के साथ लोहे की जंजीरों से जगमोहन बंधा था। देखने में जगमोहन की हालत से स्पष्ट लग रहा था कि अब उसमें खड़े रहने तक की ताकत बाकी नहीं रही। उसका शरीर बुरी तरह खून में डूबा हुआ था। शरीर के अधिकतर हिस्सों पर चोटें और यातना के निशान थे, जिनसे बहता खून अब सूखने को आ रहा था। मतलब कि उसे यातना दिए वक्त बीत चुका है और उसके बाद उसे जंजीरों से बंधे यहीं छोड़ दिया गया। आहट पाकर बुरे हाल में डूबे जगमोहन ने आँखें खोली तो सामने देवराज चौहान को पाकर उसके चेहरे पर जैसे जीवन की लहर दौड़ गई। देवराज चौहान, जगमोहन के होठों से पीड़ा से भरा कांपता स्वर निकला। जगमोहन, देवराज चौहान उसकी हालत देखकर तड़प उठा। मोना चौधरी की निगाह भी जगमोहन पर पड़ी। जगमोहन को क्या हुआ? मोना चौधरी के होठों से निकला। देवराज चौहान जल्दी से उस तरफ़ बढ़ने को हुआ कि तभी बेला की फुसफुसाहट कानों में पड़ी। रुक जाओ देवा, आगे मत बढ़ो, रुक जाओ। ना चाहते हुए भी देवराज चौहान ठिठका। क्या है? दांत बीजे देवराज चौहान बुदबुदाया। वो जग्गू नहीं, तेरी मौत है देवा, जो दालू बाबा ने भेजी है। बेला की फुसफुसाहट सुनाई दी। क्या क्या मतलब? देवराज चौहान बुदबुदाया, उसके होठ भिजे हुए थे, नज़रें जगमोहन पर थी। मोना चौधरी हैरानी से देवराज चौहान को बुदबुदाते हुए देख रही थी। जगमोहन की तरफ़ बढ़ते हुए इस तरह रुक जाना उसकी समझ से बाहर था। क्या हुआ देवराज चौहान? मोना चौधरी के होठों से निकला। तभी बेला की फुसफुसाहट देवराज चौहान के कानों में पड़ी। वो तिलिस्मी इंसान है जो दालू बाबा ने तेरी जान लेने के लिए उसका रूप जगमोहन जैसा बनाकर तेरे सामने कर दिया, ताकि तू उसे छुए और मर जाए। उसे छूने से मैं मर सकता हूँ? देवराज चौहान बुदबुदाया। मोना चौधरी ने उलझन भरी निगाहों से देवराज चौहान को देखा, फिर तेज़ी से जगमोहन की तरफ़ बढ़ी, शायद उसने उसके जंजीरों वाले बंधन खोलने के लिए। यह देखकर देवराज चौहान चीखा, रुक जाओ मोना चौधरी। मोना चौधरी ठिठकी और पलटकर देवराज चौहान को देखने लगी। आंखों में अजीब से भाव थे। वो समझ नहीं पा रही थी कि देवराज चौहान ना तो खुद जगमोहन की तरफ़ बढ़ रहा है और ना ही अब उसे बढ़ने दे रहा है, और होठे ही होठों में जाने क्या बुदबुदा रहा है। क्या हुआ? मोना चौधरी के होंठ सिकुड़े। देवराज चौहान ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला कि बेला की फुसफुसाहट कानों में पड़ी। मिन्नों को भी आगे मत बढ़ने देना, जो भी उसे हाथ लगाएगा वो मारा जाएगा। देवराज चौहान ने मोना चौधरी को देखकर कहा, तुम अभी मेरे से बात मत करो और ना ही उसकी तरफ बढ़ो, पीछे हट जाओ। लेकिन मोना चौधरी ने कहना चाहा, जो मैंने कहा है वही करो। देवराज चौहान का सर सख्त हो गया। मोना चौधरी के माथे पर बल नजर आने लगे, परंतु वो खामोश रही। बेला की फुसफुसाहट देवराज चौहान के कानों में पड़ी। जग्गू का रूप बनाकर तुम्हारे सामने इसलिए पेश किया गया है कि तुम सब कुछ भूल कर उसे छुओ और मारे जाओ। ये तिलिस्मी जहर का वार तुम पर किया गया है। मिन्नो ने उसे छुआ तो वो भी नहीं बचेगी। किसी भी कीमत पर अपने होश मत गंवाना। देवराज चौहान के चेहरे पर कठोरता नजर आने लगी। उसने घूर कर जगमोहन को देखा। देवराज चौहान, जगमोहन पुनः बोला, मुझे बचाओ, मैं मर रहा हूँ, खोलो मुझे। मोना चौधरी ने जगमोहन को देखा, फिर तीखी निगाह देवराज चौहान पर जा टिकी। खड़े खड़े क्या कर रहे हो? ये तुम्हारा खास साथी दोस्त है और तुम खामोश रहो। मोना चौधरी ने होठ भींच लिए। मोना चौधरी, तुम ही खोलो मुझे, मेरी जान निकल रही है, मैं मर रहा हूँ। जगमोहन की आवाज़ में पीड़ा के ऐसे भाव थे कि मोना चौधरी खुद को रोक नहीं सकी। वो तेज़ी से जगमोहन की तरफ बढ़ी। नहीं! देवराज चौहान चीखा और चीते की तरह मोना चौधरी पर झपटा जो जगमोहन के करीब पहुंच चुकी थी, और अगले ही पल उसका जोरदार घूसा मोना चौधरी के चेहरे पर पड़ा। मोना चौधरी के पांव उखड़ गए। वो करा के साथ दो तीन कदम दूर जा गिरी। अगले ही पल दांत बीचे उजली और खड़ी होकर खूनी निगाहों से देवराज चौहान को घूरने लगी। तुम्हारी ये हिम्मत कि तुम मुझ पर हाथ उठाओ, मैं तुम्हें। मोना चौधरी, देवराज चौहान गंभीर स्वर में बोला, अगर मैं तुम्हें घूसा मारकर इससे दूर नहीं करता, अगर तुम इसे छू लेती तो अब तक तुम मर चुकी होती।
क्या मतलब? मोना चौधरी चौंकी। ये जगमोहन नहीं है, तिलिस्मी जहर का वार है। दालू बाबा की तरफ़ से हम, कि हम मर जाएँ। जहर ने जगमोहन का चेहरा ले रखा है कि हम धोखा खा जाएँ। देवराज चौहान की बात सुनकर मोना चौधरी हक्की बक्की रह गई। ये ये बात तुम कैसे कह सकते हो? मोना चौधरी के ऑटो से निकला। कुछ देर रुको, अभी सब कुछ बताता हूँ। कहने के पश्चात देवराज चौहान बुदबुदाया, बेला? हाँ। बेला की फुसफुसाहट कानों में पड़ी। मुझे बताओ अब मैं क्या करूँ? इसे बिना छेड़े हम आगे बढ़ जाएँ? देवराज चौहान बुदबुदाया, नहीं, ऐसी गलती मत करना देवा। बेला की फुसफुसाहट कानों में पड़ी। तिलिस्मी जहर अपने शिकार का पीछा कभी नहीं छोड़ता, अपना वार करके ही रहता है। तुम्हें इसकी सही जानकारी नहीं है। अ, अगर अब तुम इसे छोड़कर आगे बढ़ गए तो ये फिर किसी दूसरे रूप में तुम्हारे सामने आ जाएगा। ऐसे में तुम कब तक तिलिस्मी जहर से बच सकोगे? ये पानी की बूंद बनकर भी तुम पर टपक सकता है और तुम बच नहीं सकते। अब ये तुम्हारे सामने है तो इसे नष्ट करके ही आगे बढ़ने में तुम्हारी भलाई है। मैं समझा नहीं। मोना चौधरी की एक टक तीखी निगाह देवराज चौहान पर टिकी थी। मैं तुम्हें सब कुछ एक ही बार में समझा देती हूँ। तिलिस्मी जहर को पार करने के लिए ईंट जैसा बड़ा पत्थर उठाकर इसके सिर पर मारो पूरी ताकत से। परंतु ऐसा करने से पहले मेरा दिया लकड़ी का टुकड़ा हाथ में पकड़ लेना। सिर पर पत्थर का वार करते ही वह लकड़ी का टुकड़ा तुम्हारे हाथ में दबा कटार बन जाएगा। पत्थर के वार के पश्चात तिलिस्मी जहर पतले से डंडे जैसे सांप की शक्ल अख्तियार कर लेगा और तुम्हें डसने के लिए तुम पर झपटेगा। उसकी रफ्तार तीर से भी तेज़ होगी और तुम्हें उससे बचना है। बचते हुए उसे पकड़कर डसने का मौका दिए बिना कटार से उसे काट कर दो टुकड़े कर देना। मुझे कटार चलानी नहीं आती, देवराज चौहान बुदबुदाया। बेला की हल्की सी हँसी देवराज चौहान के कानों में पड़ी। देवा कहता है कि कटार चलानी नहीं आती। कटार चलाने में नगरी का कोई भी योद्धा तुम्हारा मुकाबला नहीं कर सकता था। मिन्नो भी आखिरकार हार गई थी तुमसे। मैं वो देवा नहीं, इस वक्त देवराज चौहान हूँ और इस बात की फ़िक्र मत करो, कटार तुम्हारे हाथ में आते ही तुम वही देवा बन जाओगे। इस बात का इंतज़ाम मैं कर देती हूँ। अब तो तुम्हें कोई झिझक नहीं? नहीं। देवराज चौहान के चेहरे पर गंभीरता के भाव थे। कटार के वार से जब उस सांप के दो टुकड़े कर दोगे तो अपने हाथों से सांप का आधा शरीर छोड़ना नहीं। अगर छोड़ा तो वे दोनों टुकड़े मिलकर पुनः सांप का शरीर जीवित हो जाएगा। कटार से छुटकारा पाकर तुमने दूसरे हाथ से गिरे सांप के टुकड़े को उठाकर आगे बढ़ जाना है। ध्यान रहे, सांप के टुकड़ों के शरीर आपस में टकरा टकरा भी गए तो वो सांप पुनः जीवित होकर तुम्हें डस लेगा और तुम उसी पर जान से हाथ धो बैठोगे। समझा? उसके बाद मुझे क्या करना होगा? इसी रास्ते पर आगे बढ़ जाना। पीछे से तब तुम्हें पुकारने के बहुत स्वर आएँगे। तुम्हें लगेगा कि तुम्हारे अपने ही तुम्हें पुकार रहे हैं, परंतु सावधान, किसी भी हालत में पीछे मुड़कर मत देखना। वो सब पुकारें तिलिस्मी जहर की चालें होंगी। अगर तुमने पीछे मुड़कर देख लिया तो उसी वक्त तुम्हारे शरीर से प्राण निकल जाएँगे। तुम्हें बिना पीछे देखे आगे बढ़ते रहना होगा। जब वो आवाज़ें कानों में पड़नी बंद हो जाएँ तो सांप के दो टुकड़ों को इस रास्ते के दोनों किनारों पर अलग अलग रख देना, यानी एक टुकड़ा एक किनारे पर और दूसरा किना, दूसरा दूसरे किनारे पर। उसके बाद पुनः आगे बढ़ना। तब भी तुम्हें पीछे से पुकारने का स्वर आएगा, परंतु पीछे मत देखना। और जब वो स्वर भी सुनाई देना बंद हो जाए तो समझना तुमने तिलिस्मी जहर से छुटकारा पा लिया। ये बात तुम पर ही नहीं, मिन्नों पर भी लागू होती है। उसे भी सब समझा देना।
समझ गया। देवराज चौहान बुदबुदाया। ध्यान रहे, तिलिस्मी जहर के सिर पर पत्थर मारने के पश्चात वो उसी पल सांप बनकर तीर की रफ्तार से तुम्हारी तरफ़ आएगा। तिलिस्मी जहर के उस वार की रफ्तार से बचना असंभव होता है, लेकिन देवा के लिए काम कठिन नहीं, खासतौर से जब कटार उसके हाथ में हो। मुझे विश्वास है कि तिलिस्मी जहर पर विजय पाकर दालू बाबा के मुँह पर तमाचा मारोगे, क्योंकि तिलिस्मी जहर तुम पर छोड़ने के पश्चात वो निश्चिंत हो गया होगा कि देवा और मिन्नो अब जीवित नहीं रह सकते। देवराज चौहान के चेहरे पर गंभीरता नज़र आ रही थी। कुछ और पूछना है? बेला की फुसफुसाहट कानों में पड़ी। नहीं। उसके बाद बेला की आवाज़ नहीं आई। देवराज चौहान ने गहरी सांस लेकर जगमोहन के रूप में बधे तिलिस्मी जहर को देखा, फिर सिगरेट सुलगाकर मोना चौधरी पर निगाह मारी जो आँखें सिकोड़े उसे देख रही थी। फुर्सत मिल गई? मोना चौधरी के सर में तीखापन था। हाँ। देवराज चौहान ने हौले से सिर हिलाया। ये सब क्या हो रहा है? इतनी देर होटो ही होटो में बुदबुदाकर तुम क्या कर रहे क्या कर रहे थे? और मैं तुम्हारी बहन से बात कर रहा था। मोना चौधरी चौंकी। मेरी बहन से? ओ, मोना चौधरी के होंठों से निकला। उसके बाद देवराज चौहान ने बेला की कई सारी बात बताई। सुनकर मोना चौधरी सकते की सी हालत में आ गई। अगर वो ये बात ना बताती तो हमारा मरना निश्चित था। मोना चौधरी के होंठों से निकला। हाँ। देवराज चौहान ने गंभीरता से सिर हिलाया। अब तुम्हें भी सावधान रहना होगा। तो अब तुम इस तिलिस्मी जहर से मुकाबला करोगे? करना पड़ेगा। तुम्हारी बहन के कहे मुताबिक अगर हम आगे बढ़ गए तो ये पुनः किसी भी रूप में हम पर हमला कर सकता है और हमारी जान लेकर रहेगा। ऐसे में इस खतरे को यहीं ख़त्म करके आगे बढ़ना चाहिए। कहने के साथ ही देवराज चौहान की निगाह तिलिस्मी जहर की तरफ़ गई। देवराज चौहान, जगमोहन का चेहरा लिए जंजीरों से बंधा वो पुनः रो देने वाले सर में क्या उठा। क्या हो गया तुम्हें? मुझे नहीं पहचान रहे हो क्या? मैं तुम्हारा जगमोहन। देवराज चौहान ने उस पर से निगाह हटाकर मोना चौधरी को देखा। तिलिस्मी जहर को खत्म करने की कोशिश में तुम्हारी जान भी जा सकती है, मोना चौधरी बोली। हाँ, लेकिन यहाँ तो हर कदम पर मौत है, इसलिए अंजाम की परवाह करना बेवकूफ़ी है। दालू बाबा हमें क्यों ख़त्म करना चाहता है, ये मेरी समझ में नहीं आ रहा। मोना चौधरी के दांत भिज गए। कोई तो वजह होगी। मेरे ख्याल में उसके कर्म उसे डरा रहे हैं कि हमें अपना पूर्व जन्म न याद न याद आ जाए। इससे उसे कोई खतरा हो सकता है, तभी तो वो हमें ख़त्म करना चाहता है। कहते हुए मोना चौधरी का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो उठा था। देवराज चौहान ने कश लेकर सिगरेट को एक तरफ़ उछाला और कहा, मेरी कही सब बातें समझ गई? हाँ, कहीं भी गलती मत कर बैठना। मैं गलती नहीं करूँगी। मोना चौधरी ने खा जाने वाली निगाहों से तिलिस्मी जहर को देखा। देवराज चौहान ने कुछ दूर पड़ा बड़ा सा पत्थर उठाया और पैंट की जेब से बेला का दिया लकड़ी का टुकड़ा निकालकर मुट्ठी में दबा लिया। मोना चौधरी ने कमर में फंसा तिलिस्मी खंजर हाथ में ले लिया। चेहरे पर कठोरता आ जमी थी। आंखों में वैशी भाव नजर आने लगे थे। देवराज चौहान और मोना चौधरी की नज़रें मिली। आंखों ही आंखों में हम तैयार हैं के इशारे हुए। तभी मोना चौधरी के कंधे पर बैठी काली बिल्ली ने छलांग मारी और एक तरफ हटकर जा बैठी। उसकी आंखें किसी हीरे की तरह चमक रही थीं। फिर देवराज चौहान और मोना चौधरी की निगाह जगमोहन के रूप में मौजूद तिलिस्मी जहर पर जा टिकी, जो अभी भी दर्द और तड़प भरी निगाहों से उन्हें देख रहा था।
देवराज चौहान ने पूरी ताकत के साथ जगमोहन का रूप धारण किए तिलिस्मी जहर पर वो बड़ा पत्थर मारा। देखते देखते वो उसके चेहरे पर लगा। उसी पल जगमोहन का शरीर गायब हो गया और पतला किंतु लंबा सांप पल भर के लिए नज़र आया और फिर तीर बना तूफानी गति से देवराज चौहान की तरफ़ बढ़ा। उसके बढ़ने की रफ्तार ऐसी थी कि मोना चौधरी की निगाहें भी उसकी गति को ना पकड़ सकीं। पत्थर उसके चेहरे पर लगते ही देवराज चौहान ने फुर्ती के साथ खुद को ज़मीन पर गिरा लिया था। यही वजह रही कि तीर की तरह वो सांप सरसराता हुआ उसके ऊपर से निकल गया। परंतु उसी पल देवराज चौहान ने खुद में अजीब सा परिवर्तन महसूस किया। उसने हाथ में दो धारी तल कटार को दबा पाया। शरीर पर नीले रंग का कमीज, पजामा और पैरों में कोई और ही जूते मौजूद पाए। चेहरे पर मूछे होने का आभास मिला और सिर के बाल छोटे छोटे से हो गए थे। माथे पर तिलक लगा था। देवराज चौहान समझ गया कि बेला ने उसे पूर्व रंग का देवा बना दिया जैसा कि उसने कहा भी था। साथ ही उसने अपने मस्तिष्क की सोचों को भी देवा के रूप में पाया। अब उसका खूंखार चेहरा और खतरनाक नज़र आ रहा था। आँखों में लहराते मौत के साए स्पष्ट नज़र आ रहे थे। मोना चौधरी उसके बदले रूप पर चौंकी, परंतु ये वक्त इस बात पर ध्यान देने का नहीं था। खंजर, मोना चौधरी बड़बड़ाई, इतना लंबा हो जा कि तिलिस्मी जहर पर तेरा वार हो सके। मोना चौधरी के शब्द पूरे होते ही खंजर ढाई फीट लंबा हो गया। सांप के सिर के ऊपर से गुजरती देवा बना देवराज चौहान किसी खिलौने की भांति उछलकर खड़ा हो गया और उस तरफ़ देखा, जिधर तीर बना तिलिस्मी जहर वाला सांप किया था। देवराज चौहान के देखते ही देखते वह हवा में ही घूमा और पुनः तीर की तरह देवराज चौहान की तरफ़ बढ़ा। उसका छोटा सा फन था, जीप यानी टंक बार बार बाहर निकल रही थी। उसकी लंबाई छः फीट के बराबर थी और वो स्याह काला था। उसे अपनी तरफ़ बढ़ते पाकर देवराज चौहान के होठों से गुर्राहट निकली और उसके पास आते ही फुर्ती के साथ उसे थामने का प्रयास करते हुए खुद को बचाकर कटार का वार उस पर किया। परंतु सांप ने अपने जिस्म को इस तरह लहराया कि खुद को कटार के वार से बचा गया। परंतु वो भी देवराज चौहान को डस न सका, खुद को बचाने की कोशिश में। फिर देखते ही देखते सांप ने हवा में लहराते हुए अपनी दिशा बदली और मोना चौधरी की तरफ़ बढ़ गया। यह देखकर मोना चौधरी पास आते सांप की तरफ़ खंजर करके उसे हवा में किसी कोड़े की तरह बार बार लहराने लगी कि सांप किसी भी दिशा से उस तक न पहुँच सके और ठीक आखिरी समय उसने खुद को नीचे गिरा लिया। मोना चौधरी के खंजर घुमाने का ढंग कुछ ऐसा था कि तिलिस्मी जहर वाला सांप भ्रम में पड़ा। मोना चौधरी के चार फीट ऊपर से गुजरता चला गया। इतने में ही मोना चौधरी का एहसास हो गया कि वास्तव में तिलिस्मी जहर वाले तीर की रफ्तार से आते इस सांप से खुद को ज़्यादा देर नहीं बचाया जा सकता। उसकी रफ्तार ही ऐसी थी कि उस पर सटीक वार कर पाना संभव नहीं था। तभी देवराज चौहान मोना चौधरी के पास आ पहुँचा। गुस्से से लाल सुर्ख हो रही आँखें हवा में लहराते सांप पर थीं, जो कि हवा में ही अपना रुख मोड़कर पुनः उनकी तरफ़ आने लगा था। मोना चौधरी को उठने का मौका नहीं मिला, वो नीचे ही पड़ी रही। देवराज चौहान के होंठों से घुर्राहट निकली। हवा में ही उसने कटार लहराई। चेहरे पर दरिंदगी के वो भाव थे जो आज से पहले कभी उसके चेहरे पर नहीं आए थे, शायद इसलिए कि वो देवा के रूप में था। इस बार देवराज चौहान ने खुद को बचाने की चेष्टा नहीं की। कटार वाला हाथ हवा में उठा हुआ था। दूसरा हाथ भी हवा में उठा, कंधे तक उठ चुका था। तब तक सांप काफ़ी करीब आ चुका था और देवराज चौहान की सुर्ख निगाह सांप पर थी। नीचे पड़ी मोना चौधरी की निगाह खौफ से फैल गई थी। वो चीखी, खुद को बचाओ देवराज चौहान। परंतु इस वक्त तो वो देवा था।
देवा कटार का खिलाड़ी, फुर्ती जिसके लहू लहू के लहू के जर्रे जर्रे में शामिल थी, चेहरा पत्थर की तरह कठोर हो चुका था। सांप के फन का निशाना देवराज चौहान का चेहरा था। बाहों में लंबाई की जद में सांप के पहुँचते ही देवराज चौहान का हाथ तीर से भी तीव्र गति से आगे बढ़ा और उससे भी तीव्र गति से आगे बढ़ा कटार वाला हाथ। एक हाथ से तूफानी फुर्ती के साथ देवराज चौहान ने सांप के शरीर को मुट्ठी में जकड़ा और ठीक उसी पल दूसरे हाथ में दबी कटार का वार सांप के शरीर पर किया तो फन के साथ पौन फीट का सांप, पौन फीट सांप का शरीर कटकर नीचे जा गिरा। नीचे पड़ी मोना चौधरी आँखें फाड़े ये सब देख रही थी। उसने ये भी देखा, तिलिस्मी जहर वाले सांप का फन देवराज चौहान के चेहरे से मात्र छः इंच दूर रह गया था। अगर सांप की पकड़ या फिर कटार का वार करने में एक पल की भी देरी होती तो तिलिस्मी जहर ने अपना काम कर जाना था। लेकिन देवा बना देवराज चौहान मौत की बाजी में जीत गया था। कई पलों तक मौत का सन्नाटा छाया रहा, सब कुछ वैसे ही रहा। हैरानी की बात तो ये भी रही कि सांप के कटने के बाद ना तो कटे शरीर से खून की कोई बूंद निकली थी और ना ही सांप के शरीर के हुए दो टुकड़ों में से कोई टुकड़ा तड़पा था। देवराज चौहान, नीचे पड़ी मोना चौधरी के होंठ हिले। देवराज चौहान के मस्तिष्क को हल्का सा झटका लगा, दिमाग में हलचल हुई, उसके बाद उसकी आँखें हिली और ज़मीन पर पड़े कटे फन पर टिकी। उसके बाद देवराज चौहान की निगाह नीचे पड़ी मोना चौधरी पर गई। अभी तक वो देवा के रूप में था। मिन्नो तू? मोना चौधरी पर निगाह पड़ते ही देवराज चौहान के होठों से निकला। मोना चौधरी की आँखें सुकड़ी, वो तुरंत उठ खड़ी हुई। देवराज चौहान, मैं मोना चौधरी हूँ। मोना चौधरी की एक टक निगाह देवराज चौहान पर थी। नहीं, तू तो मिन्नू है। और तभी देवराज चौहान के मस्तिष्क को ऐसा झटका लगा जैसे किसी ने उसके मस्तिष्क को छेड़ा हो। अगले ही पल उस पर से देवा का रूप गायब था। अब वो देवराज चौहान के रूप में आ गया था। आंखों के सामने ही मोना चौधरी ने उसके बदलते रूप को देखा तो ठगी सी रह गई। देवराज चौहान को लगा जैसे उसे होश आया। उसने हाथ में दबी कटार को दूसरे हाथ में दबे सांप के आधे शरीर को देखा, फिर मुस्कुराया, मोना चौधरी को देखा। मोना चौधरी एक टक उसे देखे जा रही थी। देवराज चौहान के हाथों में दबी कटार एकाएक गायब हो गई और मुट्ठी में वही छोटा सा लकड़ी का टुकड़ा दबा नजर आने लगा। देवराज चौहान ने लकड़ी के टुकड़े को जेब में डाला और आगे बढ़कर सांप के फन वाला कटा हिस्सा उठा लिया। बाहों को थोड़ा सा फैलाए रखा ताकि बेला के कहे मुताबिक उनके शरीर आपस में मिलकर सांप पुनः जीवित ना उठे। मोना चौधरी हाथ में दबे खंजर को देखकर बुदबुदाई, खंजर छोटा हो जा। अगले ही पल वो पहले की तरह छोटा तो हो गया, छोटा हो गया तो मोना चौधरी ने उसे कमर में फंसा लिया। मोना चौधरी, तुम्हें अच्छी तरह याद है कि अब क्या करना? सब याद है। मोना चौधरी का सर शांत था। आओ चलें। तुमने मुझे मिन्नो कहा था? मोना चौधरी बोली। मिन्नो? मैंने कहा? हाँ, मिन्नो कहकर मुझे क्यों पुकारा? देवराज चौहान ने गहरी निगाहों से मोना चौधरी को देखा। मुझे याद नहीं कि मैंने तुम्हें मिन्नो कहकर पुकारा हो। देवराज चौहान ने कहा। तुम्हें मालूम है तिलिस्मी जहर से लड़ते वक्त तुम्हारा रूप बदल गया था। हाँ, इस बात का एहसास हुआ था मुझे। फिर मोना चौधरी ने कुछ नहीं पूछा। दूर बैठी काली बिल्ली पास आई और उछलकर उसके कंधे पर आ बैठी। आओ। इसके बाद दोनों आगे बढ़ने लगे। दोनों हाथों में पकड़े सांप के शरीर के दोनों टुकड़ों में वो फासला बनाए हुए था। मोना चौधरी उसके साथ चल रही थी। उनके आगे बढ़ते ही पीछे से आवाज़ें आने लगी। देवराज चौहान भाइयों रुकियो, हम भी आए हो। बाकेलाल राठौर की पुकार उनके कानों में पड़ी।
बेबी, तुम भी तिलिस्म में? महाजन का सर कानों में पड़ा। तुमने मुझे मार दिया देवराज चौहान। जगमोहन का रोता सर उसके कानों में पड़ा। मैंने तो कभी तुम्हारे साथ बुरा नहीं किया, फिर तुमने मेरी जान क्यों ली? देवराज चौहान, मोना चौधरी आगे बढ़ते जा रहे थे। पीछे मत देखना, मोना चौधरी सतर्क स्वर में बोली। मालूम है, यह आवाज़ें तिलिस्म का खेल है, इस तिलिस्मी जहर को बचाने के लिए, देवराज चौहान ने कहा। तभी विश्राम सिंह की आवाज़ कानों में पड़ी। देवा, मेरे बेटे, तू यहाँ और मैं कब से तुम्हें ढूंढ रहा था। तूने तो हमें तिलिस्मी कैसे आज़ाद करवाना था, हम तो कब से तेरे ही भरोसे बैठे। रुक तो। देवराज चौहान ने होंठ भींच लिए। ये किसकी आवाज़ है? मोना चौधरी ने चलते चलते पूछा। मेरे पहले जन्म के पिता की। भैया भैया सुनो, देखो ताऊ जी भी साथ आए हैं, तुम्हारे लिए हम कब से परेशान हो रहे थे। ये आवाज़, ये पहले जन्म की मेरी छोटी बहन की आवाज़ है। दोनों तेज़ी से सीधे रास्ते पर आगे बढ़ते जा रहे थे। मोना चौधरी, पारसनाथ की आवाज़ कानों में पड़ी। मैं यहाँ हूँ, मुझे तिलिस्म में कैद करके यहाँ फंसा दिया है, पास आकर मुझे आज़ाद करवा दो। परंतु देवराज चौहान और मोना चौधरी ने तो जैसे कान बंद कर रखे थे, सुनकर भी वे पीछे से आती आवाज़ों पर ज़रा भी ध्यान नहीं दे रहे थे। देवराज चौहान ने थोड़ी सी बाहें फैलाए सांप के उन टुकड़ों में फांसला रखा हुआ था। करीब दस मिनट चलने के पश्चात उन आवाज़ों के कानों में पड़ने का सिलसिला कम होने लगा और फिर वह वक्त भी आया जब पीछे से सुनाई देने वाले सर खामोश हो गए। उसके बाद भी देवराज चौहान और मोना चौधरी पाँच मिनट तक आगे बढ़ते रहे। अब कोई आवाज़ सुनाई नहीं दे रही। हाँ, कहते हुए देवराज चौहान टिटका, अभी भी पीछे मत देखना, सब याद है मुझे। देवराज चौहान पहले सड़क के बाईं तरफ बढ़ा और सांप के एक टुकड़े को किनारे पर रख दिया। उसके बाद दाईं तरफ बढ़ा और सांप के दूसरे टुकड़े को दाईं तरफ रख दिया। उसके बाद आगे बढ़ा। मोना चौधरी बराबर उसके साथ थी। देवराज चौहान, जगमोहन का रोता हुआ सर उनके कानों में पड़ा। आखिर तुमने मेरी जान ले ही ली, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था, तुम्हारा अपना था मैं। देवराज चौहान मोना चौधरी होठ पीछे आगे बढ़ते रहे। जवाब दो देवराज चौहान। जगमोहन का फफकता सर कानों में पड़ा। आखिर तुमने मेरी जान क्यों ली? बहुत अच्छा हुआ जो तुम मर गया, मोना चौधरी ने भिजे स्वर में कहा। जिंदा रहता तो हमें मार देता। मेरे ख्याल में अब वो मरने जा रहा है, देवराज चौहान रात भरे स्वर में बोला। नहीं मरा तो बची हुई बाकी सांसें अभी निकल जाएंगी। मोना चौधरी का सर कड़वा था। तभी जगमोहन का याचना भरा सर देवराज चौहान और मोना चौधरी के कानों में पड़ा। भगवान के लिए देवराज चौहान मुझे बचा लो, तुम तो ऐसे नहीं थे। मोना चौधरी के साथ मिलकर तुम बहुत बदल गए हो। आ, मैं मैं जा रहा हूँ, तुमने मेरे साथ धोखा किया, अपने भाई जैसे दोस्त के साथ दगाबाजी की और बहुत पक्की जान है। देवराज चौहान ने मुस्कुराकर मोना चौधरी को देखा। कोई और होता तो कब का मर जाता। दोनों तेजी से आगे बढ़ते रहे। दो बार और जगमोहन की पुकार सुनाई दी। उसके बाद दस मिनट बीत गए, लेकिन फिर कोई स्वर कानों में नहीं पड़ा। लेकिन अभी भी वो पीछे देखने का खतरा मोल नहीं लेना चाहते थे। तभी देवराज चौहान के कानों में बेला की फुसफुसाहट पड़ी। तिलिस्मी जहर समाप्त हो गया देवा, मेहरबानी। देवराज चौहान बुदबुदाया। अगर तुम सावधान न करती तो हम नहीं बच पाते। देवा, बेला की फुसफुसाहट कानों में पड़ रही थी। कुछ आगे जाकर यह रास्ता बाईं तरफ मुड़ रहा है, लेकिन तुम दोनों ने उस रास्ते पर नहीं मुड़ना, बल्कि सीधे ही जाना है। ठीक है, देवराज चौहान बुदबुदाया।
आधे घंटे के बाद वो रास्ता बाई तरफ़ मुड़ता चला नज़र नज़र आया। देवराज चौहान ठिठका, मोना चौधरी गहरी सांस लेकर कह उठी, शुक्र है, रास्ते का कोई मोड़ तो आया। हमें इस रास्ते पर नहीं मुड़ना, आगे ही जाना है। मोना चौधरी ने सामने देखा जिधर जंगली कांटेदार झाड़ियाँ, कहीं फूलों के पौधे तो कहीं पेड़ भी नज़र आ रहे थे। उस तरफ़ जंगल जैसी जगह थी, लेकिन रास्ता तो इस तरफ़ जा रहा है। मोना चौधरी ने देवराज चौहान को देखा, मालूम है, परंतु तुम्हारी बहन बेला इस तरफ़ बढ़ने को कह रही है, देवराज चौहान ने कहा। मोना चौधरी ने सोच भरे ढंग से सिर हिलाया, ठीक है, ये बात मैं तुम पर छोड़ती हूँ। मोना चौधरी ने उस तरफ़ चलने पर कोई ऐतराज़ नहीं उठाया। दोनों उस रास्ते को छोड़कर जंगल में आगे बढ़ गए। रास्ते में आने वाली कांटेदार झाड़ियों में से बचकर वे आगे बढ़ रहे थे। दूर दूर वीरानी थी। पैरों के नीचे आने वाले सूखे पत्तों की चरमराहट उस वीरान जगह में गूंजती अजीब सी लग रही थी। चलते हुए उसकी निगाहें दूर दूर तक जा रही थी। इस रास्ते पर कब तक आगे बढ़ना होगा? मोना चौधरी ने पूछा। तुम्हारी बहन ने ये नहीं बताया। देवराज चौहान का सर शांत था। ज्यों ज्यों वे आगे बढ़ रहे थे त्यों त्यों झाड़ियाँ बड़ी और गहरी होती जा रही थी। कोई कोई कांटेदार झाड़ी तो उनकी ऊंचाई से भी ऊँची थी। साथ साथ चलने की अपेक्षा झाड़ियों के कांटों से बचते हुए उन्हें आगे पीछे रहकर चलना पड़ रहा था। कई बार कांटे उनके शरीर पर रगड़ लगा चुके थे। रास्ता हर कदम के साथ उलझता चला जा रहा था। देवा, बेला की फुसफुसाहट कानों में पड़ी। हाँ, देवराज चौहान के होंठ हिले, वो रुक गया। देवराज चौहान के रुकते पाकर मोना चौधरी भी ठिठकी, उसे देखा। तुम्हारे ठीक सामने झाड़ियों का छोटा सा झुंड है। बेला की फुसफुसाहट पुनः कानों में पड़ी। देवराज चौहान ने सामने देखा, एक जगह पर छोटी छोटी झाड़ियों का काफ़ी बड़ा झुंड सा था। उन झाड़ियों से कुछ ज़्यादा ही ज़मीन घेर रखी थी। वहाँ हाल ऐसा था कि जानवर भी उन झाड़ियों के पास जाना पसंद न करें। देवा, बेला की फुसफुसाहट पुनः कानों में पड़ी। हाँ, मोना चौधरी की निगाह देवराज चौहान पर थी। उस तरफ़ बढ़ो। वहाँ क्या है? देवराज चौहान बड़बड़ाया। मालूम हो जाएगा, आगे बढ़ो। देवराज चौहान ने मोना चौधरी को देखा। हमें उन झाड़ियों की तरफ़ बढ़ना है, देवराज चौहान बोला। वहाँ? मोना चौधरी की निगाह झाड़ियों की तरफ़ उठी, फिर उसने देवराज चौहान को देखा। अब तुम कहोगे कि ऐसा करने के लिए मेरी बहन न खाए? देवराज चौहान ने मुस्कुराकर सहमति में सिर हिला दिया। जैसा तुम ठीक समझो। मोना चौधरी के चेहरे पर सोच के भाव थे। देवराज चौहान रास्ते में आने वाली झाड़ियों से बचता हुआ आगे बढ़ा और अगले दो मिनट में ही वहाँ पहुँच गया। मोना चौधरी साथ थी, उन्हें ठिठकना पड़ा, क्योंकि आगे रास्ता न होकर झाड़ियाँ ही झाड़ियाँ थीं। उन्हें पार करने के लिए दाएँ या बाएँ से मुड़कर आगे बढ़ना पड़ता। देवराज चौहान और मोना चौधरी की निगाहें मिली। देवा, बेला की फुसफुसाहट कानों में पड़ी। झाड़ियों पर से आगे बढ़ो। ये तो कांटेदार झाड़ियाँ हैं। देवराज चौहान के होठों से निकला। जानती हूँ, मिन्नों के साथ झाड़ियों पर से आगे बढ़ो। देवराज चौहान इनकार नहीं कर सकता था। बेला ने कदम कदम पर उसकी सहायता की थी। ऐसे में बेला के कहे मुताबिक झाड़ियों पर चलना उसके लिए मामूली बात थी। देवराज चौहान ने मोना चौधरी से कहा, हमें इन झाड़ियों पर से ही, झाड़ियों पर से ही आगे बढ़ना है। ऐसा क्यों? मोना चौधरी के होंठों से निकला। ये मैं नहीं जानता, आओ। कहने के साथ ही देवराज चौहान आगे बढ़ा और झाड़ियों पर पाँव रखकर आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ने लगा। पाँव में जूते ना होते तो उन कांटेदार झाड़ियों पर एक कदम भी चलना असंभव सा हो जाता।
पिंडली में कांटे रह रहकर चुभ उठते थे। उसके पीछे आ रही मोना चौधरी का भी ऐसा ही हाल था। अभी वे पंद्रह कदम ही आगे बढ़े होंगे कि बेला की फुसफुसाहट उसके कानों में पड़ी। रुक जाओ देवा। देवराज चौहान ठिठका, मोना चौधरी भी ठिठकी। इस समय वे दो कांटेदार झाड़ियों के झुंड के लगभग बीचों बीच खड़े थे। नीचे देखो। देवराज चौहान ने नीचे देखा, वहाँ झाड़ियाँ ही थी। उन झाड़ियों के बीच ज़मीन में एक कील धंसा हुआ है। बेला की फुसफुसाहट कानों में पड़ी। उस कील को तलाश करके उसे ज़मीन से निकाल लो। देवराज चौहान नीचे झुका और कांटेदार झाड़ियों को हाथों से पीछे करता हुआ ज़मीन में धंसा कील तलाश करने लगा। कांटों ने हाथ और हथेलियों को कई जगह से घायल कर दिया था, परंतु देवराज चौहान कील तलाशता रहा, जो कि आखिरकार उसे मिला। ज़मीन में धंसा हुआ वह ज़मीन से मात्र आधा इंच ऊपर था। देवराज चौहान ने उसे पकड़ा और खींचकर निकालते हुए सीधा खड़ा हो गया। मोना चौधरी ना समझने वाली निगाहों से उसे देख रही थी। चार पल ही बीते होंगे कि एकाएक उनके सामने ज़मीन फटने लगी। ऐसा लगा जैसे वो ज़मीन में ना होकर कोई और ही चीज़ हो। बहरहाल, वहाँ तीन फीट चौड़ी और पाँच फीट लंबी जगह नज़र आने लगी, जहाँ नीचे जाती सीढ़ियाँ नज़र आईं ढलते दिन की रोशनी में। भीतर अंधेरा होने की वजह से कुछ खास स्पष्ट नज़र नहीं आ रहा था। मोना चौधरी और देवराज चौहान की नज़रें मिली। ये क्या है? मोना चौधरी के होंठों से निकला। नीचे सीढ़ियाँ हैं, कोई रास्ता? तभी बेला की फुसफुसाहट कानों में पड़ी। देवा, यहाँ रुको मत, मिन्नों के साथ फ़ौरन सीढ़ियाँ उतर जाओ। ठीक है। देवराज चौहान बुदबुदाया और फिर मोना चौधरी से बोला, हमें इन्हीं सीढ़ियों पर उतरना है। मोना चौधरी ने जवाब में कुछ नहीं कहा। देवराज चौहान ने पाँव आगे बढ़ाया और सीढ़ी पर रखा। फिर दूसरा, उसके बाद वो एक एक करके सीढ़ियाँ उतरने लगा। मोना चौधरी उसके पीछे सीढ़ियाँ उतरने लगी। आगे अंधेरा बढ़ता जा रहा था। जब वो करीब साठ आठ सीढ़ियाँ उतर चुके थे तो ऊपर का रास्ता एकाएक बंद होने लगा। जैसे वो खुला था वैसे ही वो बंद हो गया। वहाँ पहले की तरह झाड़ियाँ ही झाड़ियाँ नज़र आ रही थीं और हर तरफ़ वीरानी। दिन का उजाला और रात का अंधेरा आपस में मिलना शुरू हो गया था। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं Taj Ke Davedar के ग्यारहवें भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।